लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
पद्मालया पद्मकरा पद्मपत्र निभेक्षणा वंदे पद्ममुखीं देवी पद्मनाभ प्रियामहं पद्मालया।
प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, भिखारी को बादशाह और बादशाह को भिखारी का दर्जा देने वाले मेरे वोटर दाता, हमारे क्षेत्र के वयोवृद्ध और लोकप्रिय नेता के आकस्मिक निधन की वजह से मेरी पार्टी ने आपकी सेवा का भार मुझ नौजवान कंधों पर सौंपा है, जिसका फैसला आपको करना है। भाइयों, मैं आपसे यह नहीं कहता हूं कि आप मुझे अपना वोट दें, आप मुझे एम एल ए चुनें, मगर मैं आपसे इतना जरूर कहता हूं कि आप इतना भर जरूर सोच लें कि आप अपना अमूल्य वोट देकर किसे चुन रहे हैं। क्या वो वाकई ईमानदार रहेगा? क्या वो जनता की सेवा, जनता की खिदमत बिना किसी स्वार्थ और लालच के करेगा? और सबसे बड़ी बात तो ये कि हम ये देखें कि उसके पास इतनी क्षमता है, हमसे वो जो वादे कर रहा है, हम गरीब जनता से जो वो वादे कर रहा है, उन वादों को पूरा करने के लिए उसके पास इतनी ताकत है या नहीं। माताओं, बहनों, अगर आपको मेरे अंदर, मेरी बातों में सच्चाई नजर आती है तो अपना अमूल्य वोट देकर मेरी युवा भावनाओं को विजयी बनाएं। इलेक्शन जीतने के बाद सबसे पहला काम जो मैं करना चाहता हूं वो है शराबबंदी, जो हमारी माताओं बहनों के दुखों और आंसुओं का कारण बनी हुई है, जिसे पीकर इंसान हैवान बन जाता है। मैं अपने क्षेत्र से शराब को इस तरह गायब कर दूंगा जैसे हमने अपने देश से गरीबी को गायब करने का प्रण लिया है। जय मानवता, जय देश।
Vote for Surya Prakash! Vote for Surya Prakash! Vote for Surya Prakash! Vote for Surya Prakash!
जी मैं सूरज प्रकाश बोल रहा हूं। जी हाँ, जी जी हाँ, सब सुचारू रूप से चल रहा है। वो क्या था कि कुछ कार्यकर्ताओं की आवश्यकता पड़ेगी और साथ में दस लीटर मिट्टी का तेल, मेरा मतलब घासलेट। जी हाँ जी, धन्यवाद। अच्छा प्रणाम।
जी, आजकल घर घर में बिजली है, फिर ये घासलेट किस लिए?
पार्टी ऑफिस में आग लगाने के लिए।
क्या भैया, ये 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 चाल हमारी समझ में नहीं आई। हमने ढेर सारे इलेक्शन लड़ाए लेकिन ऐसा कभी नहीं किया। क्यों राम प्रसाद जी?
सत्य वचन श्याम प्रसाद जी।
हाँ।
आप लोगों ने इलेक्शन लड़ाए हैं और मैं इलेक्शन लड़ रहा हूं। खबर ये उड़ेगी कि आग अपोजिशन ने लगाई है और आग से राख इकट्ठा होती है और वो राख दिखाकर हम वोट इकट्ठा करेंगे। याद रखिए, हमदर्दी से वोटों की बरसात होती है। हर लगे ना फिटकरी, रंग चोखा ही चोखा।
भाई वाह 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 वाह।
अमीरपुर निर्वाचन क्षेत्र से लोक कल्याण पार्टी के श्री सूरज प्रकाश निर्वाचित घोषित कर दिए गए हैं। उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंद्वी श्री निर्बल को दस हजार से अधिक वोटों से हरा दिया है।
बधाई हो, बधाई हो।
त्रिवेदी जी, ये बाई इलेक्शन की जीत मेरी नहीं बल्कि आपकी विजय है, आपका आशीर्वाद है।
सूरज, मैं उतना ही खुश हूं जितना कि तुम। ये हमारी पार्टी की जीत है। तुम पर जो भरोसा किया वो तुमने पूरा किया। और सूरज, तुम मुझे बड़ा मानते हो, आदर करते हो, इज्जत करते हो, इसलिए मैं तुम्हें कामयाबी के गुर बताता हूँ।
जी, हुक्म कीजिए।
बेटे, तुम्हारी नजर हमेशा आसमान पर रहनी चाहिए और जब भी मौका मिले सीढ़ी चढ़ते चले जाओ और कभी मुड़कर ना देखना और ना कभी सोचना कि किसके कंधे पर तुम अपने पांव रखकर ऊपर आए थे। मसल मशहूर है, बड़ी मछली का शिकार करने के लिए छोटी मछली को चारा बनना पड़ता है।
आपका आशीर्वाद रहा तो एक दिन सारी बड़ी मछलियां मेरे जाल में होंगी। <laughs> भाई जी, स्वर्गवासी मंत्री जी की सीट जीतकर मैंने ये तो साबित कर दिया है कि मैं किस काबिल हूं। अब मेरे मंत्री पद के बारे में क्या विचार है?
हाँ, दरअसल मैं उसी के बारे में तुमसे बात करना चाहता हूँ।
संध्या, तुम्हें फूलों की क्या जरूरत है? तुम तो खुद एक फूल हो। ए, तुम्हें मेरे एम एल ए बनने की कोई खुशी नहीं हुई?
हम्म, हाँ, बहुत हुई, लेकिन अफसोस भी हुआ कि तुम्हारी जीत की खबर रेडियो पर सुनी।
माफ कर दो भाई, दरअसल पार्टी के लिए ये बाई इलेक्शन बड़ा ही प्रेस्टिजियस था, मगर मेरे लिए तो ये मामूली सी जीत है, शुरुआत है। हाँ, अब राजनीतिक दांव पेच की बाजी जीतने के लिए तुम्हारी मदद की जरूरत पड़ेगी।
भला मैं राजनीति में तुम्हारी क्या मदद कर सकती हूँ?
<laughs>
<laughs> संध्या, तुम्हें याद है तुम कहा करती थी कि हर मर्द की सफलता के पीछे एक औरत का हाथ होता है? <laughs> मैं तुम्हारा मजाक उड़ाया करता था। <laughs> तुम सोच सकती हो संध्या, हाई कमांड का भेजा हुआ ऑब्जर्वर मुझे मंत्री बनाने के लिए सिफारिश करने को तैयार है। जरा सोचो संध्या, मंत्री बनने के बाद इज्जत, शोहरत, दौलत सब कुछ बढ़ जाएगा और आने वाले दिन सिर्फ खुशियां ही खुशियां लेकर आएंगे।
मुझे बड़ी खुशी है कि तुम्हारे सपने पूरे हो रहे हैं।
मगर इन सपनों को हकीकत में बदलने के लिए मुझे उसको खुश करना होगा, चारा डालना होगा। हमारी किस्मत की कुंजी उस ऑब्जर्वर के हाथ में है, मगर उसकी एक छोटी सी शर्त है।
कौन सी शर्त?
उसने तुम्हें मेरे साथ देखा है और भाई जी से कहलवाया है कि वो तुम्हारे साथ एक रात गुजारना चाहता।
कोई औरत सपने में भी सोच नहीं सकती कि उसका प्रेमी जो उसका पति होने वाला है कभी ऐसी बात अपने मुंह से कहेगा। अपनी अभिलाषाओं को पूरा करने के लिए ऐसी घटिया बात अपने मुंह से नहीं निकालनी चाहिए थी। अगर तुम सच्चे प्रेमी और मर्द होते तो शैतान का गला उसी वक्त घोंट देते जब उसने तुमसे अपनी प्रेमिका मांगी थी।
तुम इतनी सी बात का बतंगड़ बना रही हो। जरा जरा आने वाली जिंदगी के बारे में सोचो संध्या। उस शान शौकत का मैं अकेला ही भागीदार नहीं होऊंगा, तुम्हारी शान भी तो कितनी बढ़ जाएगी। और फिर इस रात का किसे पता चलेगा? सुबह तुम भूल जाना, मैं भी भूल जाऊंगा। उस ऑब्जर्वर की ताकत को समझो संध्या, वो बहुत बड़ा आदमी है, प्लीज।
मत छुओ मुझे, मेरे बदन पे कीड़े रेंगते महसूस होते हैं। एक लड़की के लिए अपनी इस्मत को चारा बनाना, किसी दूसरे के बिस्तर पे अपने आत्मसम्मान को बिछाना आसान नहीं है। छोड़ दो मेरा हाथ,
पागल मत बन संध्या, तेरी ये जरा सी बेवकूफी हम दोनों को बर्बाद कर देगी। जब तक ये हाथ मैंने पकड़ा है लोग तुझे संध्या देवी के नाम से पुकारेंगे। जिस दिन छोड़ दिया सड़क पर आ जाएगी, सारी भाषा भूल जाएगी। भाषण देना आसान है, कामयाबी की जिंदगी जीना इतना आसान नहीं है। जरा सोच, तू मेरे बच्चे की मां बनने वाली है। अगर मैंने शादी से इनकार कर दिया तो क्या जवाब देगी जब लोग पूछेंगे कि तेरा बच्चा किसका बाप है?
धमकियां देने की कोशिश मत करो। तुम जैसे घटिया आदमी के साथ रहने से मैं बेहतर समझूंगी कि सारी दुनिया को बता दूं मेरे बच्चे का बाप मर गया। एक औरत तुम जैसे आदमी के साथ पवित्र अग्नि के फेरे लेने से बेहतर समझेगी कि उसे खत्म कर दे और फांसी पे चढ़ जाए। Now get out.
हेलो कंवर एंटरप्राइजेस, मैं जगन बोल रहा हूं। हाँ हाँ बॉस, बॉस तो स्विट्जरलैंड गए हुए हैं, दो दिन में आ जाएंगे। हाँ जी हाँ, आपका माल पहुंच जाएगा, आ, कल शाम तक पहुंच जाएगा। Okay boss, okay sir, see आप।
Hello Kanwar enterprises. Good morning boss. Everything fine sir. Yes sir. Mister Suraj Prakash sir heavy majority से जीत गया है sir. Right sir. Okay sir, मैं अभी जाता हूं। Good day sir. May I come in sir? नमस्कार सूरज प्रकाश जी, मेरा नाम सलीम है, मैं Kunwarlal जी का पर्सनल असिस्टेंट।
Kunwarlal, कंवर एंटरप्राइजेस का मालिक। कहिए,
आज सुबह विदेश से Kunwarlal जी का फोन आया था। उन्होंने कहा कि आप राजनीति के मैदान में कूदे हैं तो ये महंगा खेल खेलने के लिए पैसे की जरूरत पड़ेगी। पांच लाख रुपए भिजवाए हैं।
क्या नाम बताया आपने? सलीम।
सर।
आपके मालिक मिस्टर Kunwarlal ने ये पैसा मुझे खरीदने के लिए एडवांस भेजा है ताकि मैं उनके हाथ का खिलौना बन जाऊं।
नहीं सूरज प्रकाश जी, कंवर एंटरप्राइजेस की यह परंपरा रही है कि उभरते हुए लीडरों की मदद की जाए।
मदद और डाले हुए चारे में क्या फर्क होता है मैं अच्छी तरह से जानता हूं, और तुम्हारे Kunwarlal और उसके धंधों को भी। वो उनको पैसा देता है जो सत्ता में होते हैं, ताकि उसके काले कारनामों पर पर्दा पड़ा रहे। मगर इस बार तुम्हारे Kunwarlal को मुझे पहचानने में थोड़ी सी भूल हुई है। मैं जनता का सेवक हूं और एक सच्चा सेवक होने के नाते मैं Kunwarlal और उसके धंधों का सर्वनाश कर दूंगा। जाकर कह दो उससे।
श्योर सर, मैं आपका मैसेज Kunwarlal जी तक पहुंचा दूंगा। नमस्कार Suraj Prakash ji.
Now get out.
लो, लक्ष्मी आई हमरे द्वार और हम ही कहे गोली मार, इतनी बड़ी रकम वापस कर दी।
और ऊपर से कह रहे हैं आप आल मुझे मार।
आप लोग इतने ही समझदार होते तो आज तक इलेक्शन लड़वाते ना रहते। हाई कमांड आपको भी राम जी की कृपा से एक आध इलेक्शन लड़वा देती। ये रकम जो उसने भिजवाई थी वो तो राई थी, राई। मुझे पर्वत चाहिए, पर्वत। Kunwarlal कोई मामूली शाय नहीं। आज रात जब मैं उसके स्मगलिंग के सामान पर छापा मारूंगा और उसको पुलिस के हवाले करूंगा, तब देखना तमाशा। जनता की हमदर्दी और जो शोहरत मिलेगी वो इन कागज के पुलंदों से कहीं ज्यादा हो, और जनता की मांग पर मंत्री पद मेरे सामने होगा।
साथियों, वो आ रहे हैं जहर भरे ट्रक। Kunwarlal को उसके कुकर्मों की सजा हम दिलवाएंगे, चाहे हमारी जान ही क्यों न चली जाए, इन ट्रकों को हम शहर के अंदर नहीं जाने देंगे। आओ।
सूरज प्रकाश जिंदाबाद, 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 सूरज प्रकाश जिंदाबाद।
मैं लोक कल्याण पार्टी का एम एल ए हूं। जब तक पुलिस यहां नहीं पहुंच जाती तब तक यह ट्रक एक इंच भी यहां से नहीं हिलेगा। नीचे उतरो।
ये तो उम्मीद से कुछ ज्यादा ही हो गया सूरज प्रकाश। कार्यकर्ताओं की लाशें Kunwarlal के गले के फंदे को और भी तंग कर देंगी। अब मुझे मंत्री बनने से कोई नहीं रोक सकता।
युवा एम एल ए सूरज प्रकाश ने साहस दिखाते हुए कंवर एंटरप्राइजेस के नाजायज माल ले जाने वाले ट्रक, जो रास्ते में चार आदमियों को कुचल गए थे, पुलिस के हवाले कर दिया, जिसके कारण आज Kunwarlal जैसे बारसूख आदमी को अदालत में हाजिर होना पड़ा।
कितना खूबसूरत आदमी है ये Kunwarlal, वाह क्या पर्सनैलिटी है।
अरे सूरज प्रकाश भी बड़ी हिम्मत वाला आदमी है।
मिस्टर Kunwarlal, आपकी जमानत दस लाख रुपए नकद के एवज मंजूर की जाती है।
मुझे पहचाना मिस्टर सूरज प्रकाश?
अच्छी तरह से। The great mister Kunwarlal,
ये जानते हुए भी मेरा पैसा वापस कर दिया। ऐसे कौन से कांटे थे उसमें?
क्योंकि मैंने देश सेवा की शपथ ली है। मैं राजनीति को नई दिशा, नया मोड़ देने आया हूं। दौलत मुझे नहीं खरीद सकती Kunwarlal.
ओह रियली? लेकिन कुर्सी की लालच आपको खरीद सकती है और उसके लिए आप घटिया से घटिया हरकत कर सकते हैं। ताज्जुब की बात तो यह है कि आप जैसा घटिया आदमी कैरेक्टर की बात करता है। सलीम एम एल ए साहब को जरा इनका इतिहास तो बताना।
सर, बड़ा रोमांचकारी इतिहास है सर। नाइनटीन सेवेंटी एट में प्रोफेसर की मारपीट के जुर्म में कॉलेज से निकाले गए, लेकिन अपने ही जैसे चंद साथियों को गुमराह करके कॉलेज के बाहर धरना दे दिया और स्टूडेंट लीडर बन गए।
उन्नीस सौ अस्सी में दंगों के दौरान लूट मार करते हुए पकड़े गए, लेकिन नेतागिरी की आड़ लेकर सजा से साफ बच गए।
और नाइनटीन एटी फोर में एक शरीफ लड़की को अपने प्रेम जाल में फंसाकर उसे बिन ब्याही मां बनने का सौभाग्य प्रदान किया और उसे भी पीठ दिखाकर भाग निकले।
और उन्नीस सौ अट्ठासी में मंत्री बनने का सपना देख रहे हैं, जनता की सेवा का बीड़ा उठाया है। अरे एम एल ए साहब, आप तो पसीना पसीना हो गए। सिर्फ आधा घंटा आपके बारे में छानबीन की है तो यह हाल है। अगर पूरा इतिहास खोज निकाला तो हार्ट फेल हो जाएगा, आपकी पोजीशन खाक में मिल जाएगी। Just remember that.
मिस्टर सूरज प्रकाश, मेरे ट्रक रोकने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई?
क्योंकि वो नाजायज शराब ले जा रहे थे मिस्टर Kunwarlal, जो कानूनन जुर्म है। तुम देश के कानून के मुजरिम हो।
तुम बकवास कर रहे हो। इस तरह तो हर बिजनेसमैन मुजरिम है। एक कंपनी का नाम बताओ जो खातों में हेर फेर नहीं करती। एक इंसान का नाम बताओ जो ईमानदारी से इनकम टैक्स देता है, जो जानबूझकर सरकार की आंखों में धूल नहीं झोंकता। अगर ऐसा ना करे तो आसमान को छूती हुई इमारतें, हवा से बातें करते हुए कारें कहां से हासिल करेगा? लेकिन Kunwarlal ने जान हथेली पर रखकर दौलत कमाई है। वो पहाड़ों से टकराने की हिम्मत रखता है। तुम्हारी तरह एहसान फरामोश नहीं है जो वक्त आने पर अपनी मां के दूध का सौदा करने से भी न चुके। मेरी दौलत मेरी हिम्मत और दिमाग का नतीजा है। अब आइंदा मेरे बिजनेस के बारे में फैसला करने की कोशिश मत करना कि वो अच्छा है या बुरा, वरना मैं तुम्हारी जिंदगी का फैसला करने पर मजबूर हो जाऊंगा। तुम्ही ने कहा था ना कि तुम मुझे बर्बाद कर दोगे।
हाँ, मैंने कहा था और कर दिखाने की हिम्मत भी रखता हूं श्रीमान Kunwarlal. तुम देश और समाज दोनों के दुश्मन हो। मैं तुम्हें तुम्हारे बिजनेस के साथ दफन कर दूंगा। अंडरस्टैंड?
इस मेज पर इतनी जोर से हाथ मत मारो कि ये टूट जाए। ये तुम्हारे बाप के पैसों से नहीं खरीदी हुई, बल्कि तुम्हारी पार्टी ने उस पैसे से खरीदी है जो मैंने दान दिए हैं। ये शराब जिसे पीकर तुम नशे में झूमते हो, ये खाना जिसे खाकर तुम जिंदा हो, ये कपड़ा जिसे पहनकर तुम जनता के आगे आगे घूमते हो, यहां तक कि ये जमीन जिस पर तुम्हारे कम कमाते हुए पैर टिके हुए हैं, ये सब उन पैसों से खरीदी हुई है जो मैंने पार्टी फंड में दिए हैं। तुम्हें मेरी ताकत का अंदाजा नहीं है। भोली भाली जनता पर अपनी बहादुरी का झूठा सिक्का जमाने के लिए शेर के मुंह में हाथ मत डालो। पहले Kunwarlal की बराबरी करो, फिर बात करना।
तुम जैसों की तरफ मुड़कर देखने का वक्त ही कहां है सूरज प्रकाश के पास। तुम मेरा मुकाबला करने के काबिल ही नहीं हो।
तो फिर देख लेते हैं सूरज प्रकाश कि जीत किसकी होती है, तुम्हारे झूठे अधिकारों की जिनके पीछे कोई संस्कार नहीं, या मेरी इंसानियत की जिसके पीछे कोई भीड़ नहीं, तुम जैसे जुगनू की जो रातों को टिमटिमाता फिरता है, या Kunwarlal की जो आसमान का चमकता सितारा है।
चैलेंज।
चैलेंज।
मुख्यमंत्री श्री सिंह ने अपने मंत्रिमंडल में विस्तार करते हुए युवा एम एल ए श्री सूरज प्रकाश को सम्मिलित कर लिया है। जनता ने मंत्री श्री सूरज प्रकाश का जोरदार अभिनंदन किया।
लेडीज एंड जेंटलमैन, एहसान हमारे दिल पे तुम्हारा है साथियों, ये दिल तुम्हारे प्यार का मारा है साथियों। नहीं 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 नहीं, इसकी आज जरूरत नहीं, ऐश कीजिए। <laughs> आप लोगों ने हमारे लिए बहुत कुछ किया, हमें इलेक्शन जितवाया, हमें मंत्री बनवाया। आप लोग हमारा ऐसा साथ दे रहे हैं जैसे नैया का मांझी। <laughs> हम भी आपके लिए कुछ करना चाहते हैं। ये मत समझिए ये सिर्फ इलेक्शन का वादा है। हाँ। <laughs> क्यों वकील साहब, आप क्यों ऐसे उदास खड़े हैं?
छोड़िए सर, अब हमारा हाल सुनने की फुर्सत ही कहाँ है आपके पास।
<laughs> कैसी बातें कर रहे हैं आप, तो हमारे खासुल खास हैं। बस एक बार Kunwarlal को जेल की सलाखों के पीछे पहुंचा दीजिए, उस दिन से आपके दिन फिर जाएंगे।
उसकी फिक्र आप क्यों करते हैं सर? मैंने गवाहों और सबूतों का ऐसा जाल बुना है कि Kunwarlal के फरिश्ते भी उससे नहीं बच सकते।
हम्म, तो फिर खुद ही तय कर लीजिए ना किस अदालत में जज बनकर बैठना है। <laughs> अच्छा।
कहिए रामनाथ जी।
सरकार, बार बार आपको कष्ट देता हूं, मुझे बड़ी शर्म आती है। बड़ी बेटी की शादी तो आपके आशीर्वाद से हो गई है, अब छोटे की भी पक्की कर दी है, लेकिन
सलीम रामनाथ जी को पचास हजार रुपए दे दो।
सर, Yes sir.
जाइए रामनाथ जी, अपनी बेटी की शादी धूमधाम से कीजिए।
भगवान आपका भंडार सदा भरा रखे।
लीजिए।
धन्यवाद।
नमस्ते।
नमस्ते।
आप लोग अनाथालय का काम शुरू कर दें, मैंने सारा इंतजाम कर दिया है।
धन्यवाद।
सर ये कोड़ियों के हॉस्पिटल का चेक है, इसमें कितना अमाउंट भर दूं?
दो लाख रुपया।
दो लाख रुपया? इतना पैसा sir? I am sorry sir.
Salim, पैसा किसी जरूरतमंद के काम आए तो पैसा है, वरना कागज के टुकड़े। ये दौलत जो हमने समाज और कानून को अपना दुश्मन बनाकर कमाई है, किसी के तो काम आए। किसी एक दिल से हमारे लिए दुआ निकलेगी तो हम समझेंगे ये दौलत हमारे काम आई है। ये चेक आज ही भिजवा देना।
Yes sir.
Hello, हाँ बोलो जगन, माल पहुंच गया?
सारे चेक नाकों पे पुलिस लगी हुई है,
जगन, माल हर हालत में पहुंचना चाहिए,
लेकिन सर बहुत मुश्किल लग रहा है।
जो मैं कहता हूं वो करो। Rest I will take care.
Okay sir.
रास्ते से हटो वरना डंडे लगाऊंगा।
ऐ साहब, जुल्म का डंडा नीचे करो, क्यों गरीब के सर पे बरसाते हो? हमारी मांगे सही हैं। हॉर्न नहीं पचास जुर्माना, बत्ती नहीं पचास जुर्माना, अब घंटी नहीं।
ए लल्लू, ऑटो में घंटी नहीं होती।
ऐ?
हटो तुम लोग, देश के दुश्मन भागे जा रहे हैं।
हमारे पेट के दुश्मन आराम से बैठे हैं। देखिए ना, हमें सरकार तक जाने दीजिए। पेट्रोल कितना महंगा हो गया है, सुनो तो पांच रुपए का जाता है।
हे लल्लू राम, सही नाम रखा है तुम्हारे माँ बाप ने। इनके सामने रोने से क्या होगा? चलो आर टी ओ साहब के पास चलते हैं। ये पत्थर दिल क्या जाने गरीबों के पेट की आग।
अरे लज्जो, ऐसा मत बोल, साहब कितने अच्छे हैं। आप ही बताइए, हम हमारी मांगे लेकर सरकार के पास जाएं, गवर्नमेंट के पास जाएं, मंत्री साहब के पास जाएं या आर टी ओ साहब के पास जाएं, कहां जाएं?
नरक में जाओ।
जरा एड्रेस तो बता दो।
चलो।
Auto union, auto union, auto union, auto union.
Kunwarlal, मैं Kunwarlal, मैं Kunwarlal हूँ, मैं Kunwarlal, मैं Kunwarlal, मैं Kunwarlal, मैं Kunwarlal हूँ, मैं Kunwarlal. जिसका नहीं जवाब कोई ऐसा हूँ मैं सवाल, जिसका नहीं जवाब कोई ऐसा हूँ मैं सवाल।
तू Kunwarlal, तू Kunwarlal, तू Kunwarlal है, तू Kunwarlal. तुम काली दुनिया के बादशाह, गजब तुम्हारी चाल, जो चाहो तुम कर सकते हो, पास तुम्हारे माल। तू Kunwarlal, तू Kunwarlal.
मैं Kunwarlal हूँ, मैं Kunwarlal. जहाँ जहाँ भी जाता हूँ जीत के मैं आता हूँ, जहाँ जहाँ भी जाता हूँ जीत के मैं आता हूँ, जाकर खेला करता हूँ, तूफान से टकराता हूँ।
साया जो छू सके तुम्हारा, किसकी है ये मजाल, साया जो छू सके तुम्हारा, किसकी है ये मजाल। तू Kunwarlal, तू Kunwarlal.
मैं Kunwarlal हूँ, मैं Kunwarlal. हाकिम हो या मुंसिफ हो, सबसे ऐसा नाता है, हाकिम हो या मुंसिफ हो, सबसे ऐसा नाता है। पास हमारे आते हुए खतरा भी घबराता है।
जाता है सबको नजराना, सब है माला माल। जाता है सबको नजराना, सब है माला माल। तुम Kunwarlal, तुम Kunwarlal.
हाँ, मैं Kunwarlal हूँ, मैं Kunwarlal, जिसका नहीं जवाब कोई ऐसा हूँ मैं सवाल, जिसका नहीं जवाब कोई ऐसा हूँ मैं सवाल। मैं Kunwarlal, मैं Kunwarlal.
तू Kunwarlal है, तू Kunwarlal.
Kunwarlal जी, सूरज प्रकाश ने पब्लिक प्रोसिक्यूटर चतुरसेन को जज बनाने का वादा कर दिया है और इसीलिए वो चतुरसेन जमीन आसमान को एक करने पर तुला हुआ है। हमारे चांसेस मुझे बहुत कम नजर आते हैं सर, हमें सीरियसली कुछ सोचना चाहिए।
सोचना आपका काम है वकील साहब, you are paid for it.
I know, I know sir.
Projector, lights off.
Sir, ये मिस्टर चतुरसेन है।
Public prosecutor?
Yes sir.
I see.
Sir, ये पिछले तीस साल से पीपी का वॉचमैन है।
शक्ल से ही वफादार लगता है, अपने काम का नहीं।
सर इनका नाम नंदराम है, पीपी के असिस्टेंट कम सेक्रेटरी हैं। सालों का तजुर्बा इनके पीछे है, लेकिन अकल से पैदल। पीपी साहब इन्हें सिर्फ कोर्ट की तारीखों तक ही रखते हैं।
ये भी बेकार है। ये सीधी साधी औरत कौन है?
संध्या देवी पीपी की असिस्टेंट है sir, very intelligent lady. P P साहब इन पर बहुत भरोसा करते हैं। दुनिया में आगे पीछे कोई नहीं, सिर्फ एक छोटा सा बेटा है।
सलीम ये मोरा अपने काम का है, मुझे इसके बारे में सब जानकारी चाहिए।
सर।
Get it quick.
Right sir.
संध्या, ये फाइल जरा संभाल के रखना,
किस केस की फाइल है सर?
Kunwarlal वाले केस की। देखो संध्या, मेरा आज एक बड़ा इंपॉर्टेंट केस है, इसलिए इस फाइल को तुम ध्यान से रखना। इसमें Kunwarlal के खिलाफ सारे गवाहों और सबूतों की डिटेल्स हैं। अगर इसमें से एक भी पेपर इधर से उधर हो गया तो Kunwarlal कानून की गिरफ्त से निकल जाएगा और मेरे हाथ से मेरा प्रमोशन निकल जाएगा। संध्या, तुम फाइल से अरेंज करो, मैं चैम्बर से होकर आता हूँ।
जी Okay sir।
Good morning sir,
Morning.
I am S I Arun Kumar. अभी अभी ट्रांसफर हुआ है शहर में।
Good, all the best.
Uh, sir, Sandhya ji आप ही के साथ काम करती हैं?
हाँ, क्यों, आप उन्हें जानते हैं?
जी हाँ, हम लोग अनाथालय में एक साथ थे, भाई बहन जैसे हैं। मैं उनसे मिलना चाहता हूं sir.
Oh, come come with me. Look, she is there. Sandhya. Okay, best of luck.
Thank you sir. Sandhya ji, ये Kunwarlal केस की फाइल है।
हम्म जी हाँ, क्यों?
uh, मुझे कुछ पॉइंट्स नोट करने हैं।
लेकिन ये फाइल मैं आपको नहीं दे सकती। It is an important file और पीपी साहब बड़े सख्त आदमी हैं।
अरे अभी उन्होंने ही मुझे आपके पास भेजा है, आप बेकार में परेशान हो रही हैं। वैसे भी मैं यहाँ खड़े खड़े ये फाइल देख लूंगा, और आप फिक्र ना करें, मैं वही इंस्पेक्टर हूं जिसने Kunwarlal को गिरफ्तार किया। Don't you worry.
ये लीजिए।
Thank you.
Careful. हाँ
Okay.
हाँ। सर, सर वो पुलिस ऑफिसर गायब हो गया।
कौन सा पुलिस ऑफिसर?
वो
ओह, वो तुम्हारा भाई।
हाँ भाई, सर मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है। आप ही ने तो उसे Kunwarlal की फाइल से पॉइंट्स नोट करने के लिए भेजा था ना?
हाँ, मैंने मैंने भेजा था।
हाँ सर, आप ही ने तो इशारा किया था ना?
क्या बके जा रही हो तुम? कहीं तुमने उसे फाइल तो नहीं दे दी?
नहीं सर, वो उसने कहा कि वो यहीं पर देखकर वापस कर देगा, लेकिन अचानक वो भाग गया। मैंने सारा कोर्ट छान मारा, लेकिन उसका कहीं पता नहीं। मैं Please sir, मैं अभी।
You irresponsible girl.
Hello, S I Anil speaking.
आप क्या कोई अरुण कुमार नाम का इंस्पेक्टर है?
No sir, Arun Kumar नाम का कोई इंस्पेक्टर हमारे यहाँ नहीं है।
I'm sorry sir.
बताइए, सच सच बताइए, कितने पैसे लेकर आपने वो फाइल बेची? कितने पैसे दिए मिस्टर Kunwarlal ने आपको उस फाइल के लिए? Speak up.
नहीं सर, मैंने कोई पैसा नहीं लिया, मैं कुछ नहीं जानती।
कितने शर्म की बात है संध्या देवी कि एक वकील होकर आप अदालत को धोखा दे रही हैं। अगर वो सारी वारदात आप खुद बता दें तो अदालत का कीमती वक्त भी बचेगा।
सच्चाई तो यह है सर कि वो फाइल मैंने उसी सब इंस्पेक्टर को दी थी जिसे आप ही ने भेजा था।
ओफो, फिर वही बकवास कर रही हैं आप। मिस्टर Kunwarlal, अगर उस गुमशुदा फाइल से किसी को फायदा हो सकता है तो वो आप हैं, सिर्फ आप। इसलिए उस फाइल को गायब करने की साजिश सिर्फ आप कर सकते हैं। बताइए कहां है वो file?
Mister public prosecutor, क्या बता सकते हैं कि हिटलर की दाई टांग छोटी थी या बाईं?
What nonsense are you talking?
Then you talk sense mister public prosecutor. जो फाइल आपके कब्जे में है आप उसके बारे में मुझसे पूछ रहे हैं? अगर मैं मूर्खता की बात कर रहा हूं तो आप महामूर्खता की बात कर रहे हैं।
तमीज से बात कीजिए mister Kunwarlal, this is high court.
मैंने कब कहा कि ये टेनिस कोर्ट है? Order order. वैसे पब्लिक प्रोसिक्यूटर साहब, किस बिना पर आप ये कह सकते हैं कि वो जुर्म इस शरीफ औरत ने किया है जिसका इल्जाम आप इस पर लगा रहे हैं?
मुलजिम के चेहरे पर उसका जुर्म झलकता है, उसकी घबराहट, उसकी कपकपाहट गवाही देती है। ये बताइए मिस्टर Kunwarlal, कितना पैसा दिया आपने संध्या देवी को?
लगता है अब आपको सच बताना ही पड़ेगा।
Please please.
दो लाख रुपए।
Very good.
लेकिन वो पैसे मैंने संध्या देवी को नहीं, आपको दिए थे।
जी मुझे?
जी हां। अब आप अपने चेहरे पर घबराहट देखिए, आपके पैर कपकपा रहे हैं। इसका मतलब यह भी निकाला जा सकता है कि यह जुर्म आपने किया है।
Your honour, मेरी समझ में तो ये बात नहीं आ रही कि ये क्या हो रहा है। हम किस केस पर बहस कर रहे हैं? मिस्टर Kunwarlal जिनका ट्रक तथाकथित स्मगलिंग का सामान ले जाते हुए पकड़ा गया था, या फिर वो गुमशुदा फाइल जो जूनियर पब्लिक प्रोसिक्यूटर के हाथों गुम हो गए थे। मेरे काबिल वकील मिस्टर पब्लिक प्रोसिक्यूटर इस केस को उलझाकर अदालत का वक्त बर्बाद करना चाहते हैं। उनकी खूबसूरती से बनाई गई कहानी ये कहना चाहती है कि वो फाइल जो सरकारी तहवील में थी, आई I mean mean, सरकार की पोजेशन में थी, गायब हो गई है। ठीक है, हो गई होगी, लेकिन your honour इससे मेरे क्लाइंट मिस्टर Kunwarlal का क्या ताल्लुक हो सकता है? हकीकत यह है your honour कि कुछ political forces mister public prosecutor और उनकी सहायक संध्या देवी से मिलकर मेरे क्लाइंट मिस्टर Kunwarlal के चरित्र पर कीचड़ उछालने की कोशिश कर रहे हैं।
संध्या जी, इससे पहले आपने मिस्टर Kunwarlal को कभी देखा है?
जी नहीं,
किसी ने रिश्वत देकर आपसे वो फाइल हासिल की है?
नहीं, मैं नहीं जानती कि वो फाइल ले जाने वाला कौन था। मैं तो सिर्फ इतना ही जानती हूँ कि मुझे धोखा दिया गया है। इसके अलावा मैं और कुछ नहीं जानती, मैं कुछ नहीं जानती।
सर, सर मानते हैं ना आप इस उत्तम लाल के दिमाग को? पूरी अदालत को हिलाकर रख दिया।
ऐसा कौन सा तीर मार लिया है आपने वकील साहब?
ये क्या हो रहा है सर? कमाल है भाई, आप कहां थे? देखा नहीं को, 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 कोर्ट में कैसे शेर की तरह धाड़ रहा था? अपने सवालों की बौछार से मैंने सबके मुंह बंद कर दिए। सूरज प्रकाश की चालें धरी की धरी रह गईं।
क्योंकि फाइल हमारे पास पहले ही पहुंच चुकी थी। अपने सर सेरा मत बांधिए वकील साहब, अंधे के हाथ बटेर लगी, बोला रोज शोरबे से खाता हूं।
हंसो मत, हंसो मत, मैंने तुम लोगों को बचाया है, वरना वो हथकड़ियां जो संध्या देवी को लगी हैं वो तुम्हारे लिए आई थीं।
क्या संध्या गिरफ्तार हो गई?
हाँ सर, वो तो कब से जेल में पहुंच गई होगी।
बेटे, यहां अकेले बैठे किसका इंतजार कर रहे हो?
मम्मी का।
बेटे, आपकी मम्मी एक जरूरी काम से बाहर गई है, कल तक आ जाएंगे। और आपकी मम्मी ने कहा है कि तब तक राजू बेटा हमारे साथ रहेगा। हम आपको बहुत सारी आइसक्रीम खिलाएंगे, ढेर सारे खिलौने देंगे।
आपके पास इतने पैसे हैं अंकल?
हाँ है बेटा, आपकी मम्मी ने दिए हैं। चलो।
अंकल, आप मम्मी के कौन हैं?
हम उनके सेक्रेटरी हैं। जगन बेटे, अंकल के साथ जाकर गाड़ी में बैठो, हम अभी आते हैं।
सर। चलो।
सलीम
सर,
वकील साहब से कहना संध्या की जमानत कल तक हो जानी चाहिए।
Okay sir.
मेरा राजू कहाँ है शास्त्री जी?
बेटी, अनाथालय से फोन आया था कि सब ठीक है। मुझे लगता है वो अपनी टीचर के साथ चला गया होगा। तुम्हारी जमानत की खबर नहीं होगी।
लेकिन मेरी जमानत किसने करवाई?
कह नहीं सकता बेटी।
आपके अलावा और कौन हमदर्द है मेरा? मम्मी! राजू, राजू, मम्मी, राजू, कहाँ कहाँ था मेरा बेटा? कहाँ थे तू? हाँ?
वो अंकल है ना, उन्हीं के पास।
हाँ?
टाटा टाटा टाटा।
चलो। आ, आ,
संध्या,
अंदर जाके खाओ।
अच्छा मम्मी।
माननीय मंत्री महोदय, बिराजी, आज कोई नया लालच देने आए हैं?
हम यहां तुमसे उलझने नहीं आए हैं और ना ही हमारे पास बैठने के लिए वक्त है।
वो तो मेरी शराफत ने मुझे मजबूर कर दिया जो तुम्हें बैठने के लिए पूछा, वरना तुम्हारी सूरत देखकर ही मुझे उल्टी आ रही है।
तो अपना हाजमा दुरुस्त कर लो और हमें सिर्फ ये जवाब दो कि तुम कन्वर के साथ क्यों जा मिली हो? हमसे बदला लेना चाहती हो या फिर उसकी दौलत पर हाथ साफ करना चाहती हो? क्या रिश्ता है तुम्हारा उसके साथ?
रिश्ते तो तुम समझते ही कहां हो जो तुम्हें बताऊं। रही बदले की बात, तो मैं तुम्हें उसके काबिल ही नहीं समझती, और अगर पैसे का लालच होता ना तो उसी दिन तुम्हारी बात मान लेती।
तुम क्या समझती हो हम तुम्हारा विश्वास कर लेंगे? अगर तुम्हारी नीयत ऐसी नहीं थी तो कन्वर को फाइल क्यों दी थी?
नहीं, मैंने फाइल नहीं दी थी। मुझसे धोखा किया गया है, बलि चढ़ाया गया मुझे। आज तक हर दुख सहा, जीवन के भंवर में अपनी नैया हिम्मत से खेती रही, लेकिन अपमान नहीं सहा जा सकता। लोग कीचड़ उछाल रहे हैं, जो अपराध मैंने नहीं किया उसका जिम्मेदार मुझे ठहरा रहे हैं। मैंने कोई अपराध नहीं किया, नहीं किया।
तुम्हारे ये मगरमच्छ जैसे आंसू हम पर कोई असर नहीं कर सकते। संध्या देवी, तुम्हारी ये सिसकियां तुम्हारी बेगुनाही का सबूत नहीं दे सकती।
हाँ जानती हूँ, जानती हूँ मंत्री जी, आंसू तो सिर्फ इंसानों पर असर करते हैं, तुम जैसे शैतानों पर क्या असर करेंगे? तुम पर तो उस दिन भी असर नहीं हुआ था जब अपनी प्रेमिका को दूसरे मर्द के साथ रात गुजारने भेज रहे थे। तुमसे कौन इंसानियत की उम्मीद रख सकता है?
गोली मारो इंसानियत को। हमारी पोजीशन देखो, आज हम हर हाल में कन्वर से बड़े हैं, इज्जत में, शोहरत में, रुतबे में। यही सब कुछ हम तुम्हें बताने के लिए आए हैं।
कसाई की छुरी चाहे कितनी भी चमकदार, धारदार, लंबी हो, गर्दन काटने के लिए ही काम आती है। तुम्हारी दौलत, शोहरत, रुतबा, सब कुछ सब कुछ लोगों की बलि चढ़ाने के लिए ही काम आएगा।
संध्या, भूल जाओ सब वो पुरानी बातें, सब कुछ ठीक हो सकता है। हम तुम्हें वो सब कुछ देंगे जिसकी तुमने सपने में भी कल्पना नहीं की होगी। बस कोर्ट में सिर्फ इतना कह दो कि तुमसे डरा धमका कर वो फाइल ली गई है।
मैं झूठ नहीं बोलूंगी, हमेशा एक ही बात कहूंगी कि फाइल मेरे ही हाथों से गायब हुई है, मगर नहीं जानते कि कौन ले गया।
संध्या, तुम्हारी बेवकूफी हमें मजबूर कर रही है कि हम तुम्हारे हाथों में भीख का कटोरा दे दें। जानती हो उसके बाद क्या होगा? जो काम तुमने हमारी तरक्की के लिए नहीं किया वो अपने पेट के लिए करती फिरोगी। ना जाने कितनों के बिस्तर गर्म करने पड़ेंगे।
अगर किसी दिन इतना हार गई तो
तो आत्महत्या कर लोगी? हुँ?
अपना मकसद पूरा करने से पहले नहीं मरूंगी।
<laughs> इतनी बकवास इसलिए कर रही है कि वो गुंडा कन्वर तेरा हिमायती है। लेकिन ये मत भूल, कटी पतंग भले कितने ही ऊंचे पेड़ पर क्यों ना अटक जाए, ज्यादा देर हवा में नहीं ठहर सकती। उसे नीचे आना ही पड़ेगा, और वो भी चिंदी चिंदी होकर।
तुम मुझे कट्टी पतंग समझकर यहां आए हो, लेकिन तुम ये भी जानते हो कि मैं एक अटल औरत हूं जिसे तुम जैसा शैतान नहीं टिका सकता। ये समझते हुए माननीय मंत्री महोदय, इससे पहले कि मैं यहां से आपको धक्के मार कर निकाल दूं, आप अपनी मनहूस सूरत लेकर यहां से चले जाइए। Get out!
<laughs> संध्या, तुम मेरे जीवन की प्रेरणा हो, वरना मेरे जीवन में रखा ही क्या है, कुछ नहीं।
सूरज, एक तो तुम इतने निराश हो और ऊपर से पढ़ाई छोड़ रहे हो। कुछ ही दिनों की तो बात है, तुम वकील बन जाओगे।
अरे गोली मारो पढ़ाई को, क्या रखा है पढ़ाई में? सूरज प्रकाश के जीवन का मकसद तो सत्ता में प्रवेश करना है, और वो
हे!
हाँ वो करके ही रहेगा।
एक नशा, प्यार है एक नशा, दोस्ती एक नशा, जिंदगी एक नशा नशा। प्रेम करो प्रेम करो प्रेम करो, जियो और जीने दो जीने दो, जियो और जीने दो जीने दो। लगा लगा लगा। मौसम को महकाए नशा नशा, सांसों को गरमाए नशा नशा, दौलत भी है एक नशा नशा, शोहरत भी है एक नशा। मौसम को महकाए नशा नशा, सांसों को गरमाए नशा नशा, दौलत भी है एक नशा नशा, शोहरत भी है एक नशा। प्यार है एक नशा, दोस्ती एक नशा, जिंदगी एक नशा नशा। प्रेम करो प्रेम करो प्रेम करो।
हेलो, नमस्कार, आदाब
नमस्ते, बैठिए।
<laughs> Thank you, शुक्रिया, धन्यवाद।
कहिए।
आपने मुझे पहचाना नहीं? मैं जॉन जानी जनार्दन, मैंने आपको फोन किया था। फोन।
ओ हाँ हाँ, बताइए आपका केस क्या है?
हाँ? ताज्जुब, सरप्राइज, अचरज, मैंने सब कुछ तो आपको कान फुसफुसी यंत्र पे बता दिया था, आ, टेलीफोन पे।
हाँ, लेकिन टेलीफोन पे सारी बात सुनाई नहीं दी थी, जरा फिर से बताएंगे?
ओहो, आपका टेलीफोन तो बड़ा बुद्धू, बड़ा अहमक, बड़ा इडियोटिक है, लेकिन फिर भी मैं आपको पूरी बात बता देता हूं। बात दरअसल ऐसी है कि मेरा केस लड़ने के लिए शहर के बड़े बड़े वकीलों के अंदर स्पर्धा, कंपटीशन, मुकाबला हो जाता है। लेकिन किंतु परंतु ये मामला स्त्रियों का है, औरत का है, वुमन का है, इसलिए मैंने सोचा ये मामला आप ही निपटाएं तो बेहतर होगा।
<laughs> धन्यवाद। अब आप केस की डिटेल्स बताएंगे?
ये बड़ा सादा, बड़ा सिंपल, बड़ा आसान सा है।
हम्म
वो यूं है कि मैं अपनी पत्नी, अपनी वाइफ, अपनी बीवी आ, सीमा, सुनीता, आ, शरीफा से तलाक लेना चाहता हूँ।
हाँ, आपकी तीन बीवियां हैं?
ओहो नहीं, बीवी तो एक ही है, पर उसके रूप अनेक हैं, और वही मैं बर्दाश्त, सहन, टॉलरेट,
टॉलरेट।
हाँ वो वही रेट, बस मैं नहीं कर सकता।
लेकिन आप तलाक क्यों लेना चाहते हैं?
ओहो, अब आपसे क्या छुपाना, आप मेरी वकील, लॉयर, भाड़ू हैं। बात दरअसल ऐसी है कि मैंने अपनी वाइफ, पत्नी, बीवी के ऑर्नामेंट्स, गहने, जेवर अब बेचकर बिजनेस में डाल दिए। अब बिजनेस में लॉस, नुकसान, घाटा हो गया, तो घर में झगड़े होने लगे, जूते चप्पल चलने लगे। मैंने क्रोध में आकर, गुस्से में आकर, एंगर में आकर उसकी टांग तोड़ दी। ओह, अब वो अपने भाई, बंधु, ब्रदर से मिलकर मेरी हड्डियां तोड़वाना चाहती है। आप देखिए, आप कोई ऐसा रास्ता निकाल दीजिए कि मेरा डिवोर्स हो जाए, यानी तलाक हो जाए। अब एक दफा तलाक हो जाएगी तो मेरा उससे कोई नाता, रिश्ता, रिलेशनशिप नहीं रहेगा, है जी। और एक दूसरी कन्या है जो पांच लाख रुपए दहेज में लेके आने वाली है। अब देखिए, आप मुझे जल्दी जल्दी मेरा काम पटा दीजिए क्योंकि मामला अर्जेंट है, तो मैं वो मर्डर यानी कत्ल, हत्या वाला केस भी आपके हवाले कर दूंगा।
आपके लिए मैंने एक बहुत ही अच्छा रास्ता ढूंढा है।
ओह, मैं तो पहले ही समझ गया था कि आप कितनी बुद्धिमान, इंटेलिजेंट, अकलमंद हैं। फौरन मुझे बता दीजिए रास्ता ना, फौरन बता दीजिए।
रास्ता हम बताते हैं, चलो। Thank you Sandhya ji, चलो।
मगर मैंने क्या किया? मैंने इनकी टांग तो नहीं तोड़ी थी, मैंने नेवर ब्रोक his leg आई।
क्योंकि आपने एक औरत पर जुल्म, टॉर्चर, अत्याचार किया है।
कोई बात नहीं वकीलनी जी, मेरी पहुंच सेंटर, केंद्र, मरकज तक है। मैं इस बात का बदला जरूर लूंगा, रिवेंज, इंतकाम, समझी, अंडरस्टैंड?
अबे चल बाहर,
हाँ चलता है ना, हम क्या बाय बाय भी नहीं बोलेगा क्या? <laughs> नाल ठोक दी मेरी, नाल ठोक दी जालिमों ने मेरी।
चलो चलो सीधा चलो।
ये क्या किया बेटी? अगर केस पसंद ना आए तो मना कर दिया करो, खामखा दुश्मन क्यों बना रही हो?
चल जी, हम लोग काला कोट पहनकर अदालत में खड़े होते हैं सत्य और न्याय की रक्षा के लिए, ना कि झूठ और अन्याय का साथ देने।
लेकिन बेटी, हमें अपने पेशे को चलाने के लिए अपने।
इंसान का पेशा सिर्फ रोटी कमाने के लिए ही नहीं होना चाहिए, कुछ मर्यादा भी तो होनी चाहिए। वो वकील कैसे होंगे जिन्होंने हमारे महान नेताओं के कातिलों की सफाई पेश की होगी, उन्हें फांसी के फंदे से बचाने की कोशिश की होगी। नहीं शास्त्री जी, मैं ऐसा नहीं करूंगी।
जीती रहो मेरी बच्ची, तुम्हारे इरादे बहुत मजबूत हैं। तुम्हारा पेशा भले तुम्हारा साथ छोड़ दे, मगर तुम्हारा विश्वास हमेशा हमेशा तुम्हारा साथ देगा।
वकील साहब, Kunwarlal ने पहाड़ों का सीना चीर कर अपना रास्ता बनाया। वो गरीब, बेसहारा और शरीफ लोगों के कांधों पर पैर रखकर ऊपर नहीं आया। अफसोस तो इस बात का है कि आज मेरी वजह से संध्या और वो मासूम बच्चा तकलीफें उठा रहे हैं।
ठीक कह रहे हैं सर, उन बेचारों का जीना सचमुच मुश्किल हो गया है।
हमें उनकी मदद करनी चाहिए। सलीम जाओ, उन्हें जो भी चाहिए दे दो, जितना भी पैसा खर्च हो, उन्हें किसी किस्म की तकलीफ नहीं होनी चाहिए।
माफ कीजिएगा सर, आप भी संध्या देवी को नहीं पहचान सके। वो औरत इस समाज में एक बच्चे के साथ अकेली रहती है जिसके बाप का नाम किसी को नहीं पता। उसका कोई नहीं है दुनिया में सर, सिवाय शास्त्री जी के जो अनाथालय की देखभाल करते हैं। हर तकलीफ सही है सर उसने, लेकिन आज तक किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया। बड़ी खुददार औरत है सर। ऐसी महान औरत के पास मदद लेकर जाना हमें शोभा नहीं देता। आप खुद जाएं तो ज्यादा मुनासिब होगा सर।
हेलो संध्या जी, मेरा नाम Kunwarlal है, पहचाना?
भयानक सपने इतनी जल्दी कैसे भूल सकती हूँ? एक्सक्यूज मी, आपने यहां आने की तकलीफ क्यों की?
घबराइए मत, अब कोई भयानक सपना आपकी आंखों तक नहीं पहुंचेगा।
फिर भी अगर तूफान आने की खबर हो जाए तो इंसान अपने बचने का इंतजाम कर सकता है।
आप जो चाहें कह सकती हैं, मैं आपका मुजरिम हूं। मैंने अपने आप को बचाने के लिए आपको मुसीबत में फंसाया, लेकिन आज मैं अपनी गलती का सुधार करने आया हूं। यह हैं दो लाख रुपए। मेरी वजह से आपका जो नुकसान हुआ है उसे ये पूरा कर देगा।
क्या ये मेरी इज्जत वापस दिला सकता है जो मैं खो चुकी हूँ? क्या ये मेरी मर्यादा लौटा सकता है? मेरी ईमानदारी और शराफत पर से वो कलंक मिटा सकता है जो आपने लगाया है? ऐसे पैसों की अहमियत आप लोगों की नजर में हो सकती है जो मान मर्यादा की कीमत नहीं जानते। मैं ऐसे पैसों पर जीने से मरना बेहतर समझती हूँ।
देखिए Sandhya ji, don't be emotional. मेरी बात को ध्यान से सुनिए। आपको मुजरिम बनाकर मैंने अपने आप को बचाया है, यह एहसान है मुझ पर, और Kunwarlal कभी किसी का एहसान नहीं लेता। आपकी यह हालत मेरी वजह से हुई। आपको पैसों की जरूरत है, इतना खुददार होना भी अच्छा नहीं। प्रैक्टिस शुरू करने के लिए, राजू की देखभाल के लिए यह रुपया आपके बहुत काम आएगा। आज के बाद कभी भी जरूरत पड़े तो समझ लेना Kunwarlal कर्जदार है। Any time. ये रहा मेरा personal number five seven one zero four two.
रुकिए।
Sandhya ji, मेरे रास्ते गलत हो सकते हैं, मेरी दौलत हराम की हो सकती है, लेकिन इस सीने में जो दिल धड़क रहा है वो बुरा नहीं है। उसमें आपके लिए कोई छल नहीं है। Don't forget my telephone number five seven one zero four two.
Teacher, ये राजू की फीस जमा कर लीजिए। आइंदा कोशिश करूंगी कि टाइम पर जमा कर सकूं।
लेकिन राजू की फीस तो तीन दिन पहले ही भरी जा चुकी है।
भरी जा चुकी है? किसने भरी
ये तो मुझे पता नहीं।
संध्या बेटी कोई आदमी कार में आया था, तुम्हारे लिए सामान दे गया है।
जी? कौन आया था मौसी?
बेटी पहले उसे कभी नहीं देखा।
अच्छा।
Sandhya ji, मैंने अपने स्वार्थ के लिए आपको इस्तेमाल किया, ये मुझसे सहन नहीं होता। आपकी चूड़ियां और चेन भेज रहा हूं, नाराज होकर वापस मत कीजिएगा। जिंदगी की आखिरी सांस तक मदद करूंगा। Kunwarlal.
संध्या देवी, आपके बारे में मेरे सारे अंदाजे गलत साबित हुए। जो रकम आपको देनी चाहिए वो आपने ठुकरा दी है, और अब जो मदद मैं आपको बताए बगैर कर रहा हूं वो भी आपको पसंद नहीं। आपको समझना बहुत मुश्किल है, न जाने किस मिट्टी की बनी हुई हैं आप।
जिस मिट्टी से हर इंसान बना हुआ है, लेकिन आप सिर्फ उन औरतों को समझ सकते हैं जो दौलत की लालच में अपने बदन का सौदा करती हैं, या फिर उन लोगों को जो आपके गुलाम हैं, जो पैसे के लिए इंसान की जान भी ले सकते हैं। आप सिर्फ उन्हीं लोगों को समझ सकते हैं क्योंकि उन्हीं हैवानों के बीच आपने अपनी जिंदगी गुजारी है। मिस्टर Kunwarlal, आपने खत में लिखा कि आखिरी सांस तक मेरी मदद करेंगे। कौन होते हैं आप मेरी मदद करने वाले? आप गुंडे बदमाशों के लिए भगवान होंगे, मुझ जैसी औरत के लिए नहीं जिसकी आत्मा अब भी जिंदा है। मुझ जैसी खुददार औरत की तो आप दुश्मन हैं।
मुझे इसकी परवाह नहीं कि आप मेरे बारे में क्या सोचती हैं, लेकिन आपकी मदद करना मेरा फर्ज बन गया है, और यह कोशिश तब तक चलती रहेगी जब तक आप ना कहते कहते थक ना जाएं। और Kunwarlal जो सोचता है कर दिखाता है। मेरा इरादा कोई नहीं बदल सकता।
मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है आपके इरादों में। जो नुकसान मुझे हुआ है वही काफी है। अब बार बार मेरे घर आकर मुझे बदनाम करने की कोशिश मत कीजिएगा।
ठहरिए संध्या जी, अगर आपको मदद पसंद नहीं तो मेरे यहां काम कर लीजिए, मेरे सारे केसेस हैंडल कीजिए। उसके एवज में मैं आपको उस पब्लिक प्रोसिक्यूटर से दस गुना ज्यादा तनख्वाह दूंगा जिसने आपकी वफादारी पर शुबा किया, आपकी अदालत में तौहीन की। इस तरह हम दोनों की समस्या हल हो जाएगी, आपकी जिद और मेरी ख्वाहिश।
जी नहीं, मुझे आपके अपराधों की साझेदार नहीं बनना। झूठे केस अदालत में लड़ना मेरी आदत नहीं है, और जिस दिन इतनी मजबूर हो गई जहर खा लूंगी।
आत्महत्या बुज़दिली है और हालात के खिलाफ बिना सोचे समझे जिद करना बेवकूफी।
बिल्कुल ठीक कहा आपने, मैं बुज़दिल हूं क्योंकि औरत हूं, लेकिन मेरे अंदर जो कड़वाहट है वो आप ही की दी हुई है। खैर, आप जो कर सकते थे आपने किया। ये जेवर यहां पड़े हैं, जो पैसा आपने मुझ पर खर्च किया है काम मिलते ही वापस कर दूंगी।
काम मिलना इतना आसान नहीं है संध्या देवी।
दस घरों के बर्तन तो मांज सकती हूँ, फाके करूंगी, अपने बच्चे का पेट काटूंगी, लेकिन आपकी पाई पाई चुका दूंगी मिस्टर Kunwarlal. Good bye.
मिस्टर Kunwarlal, कितनी बार मैंने आपको,
नहीं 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 नहीं, नहीं मैं मिस्टर श्री जनाब Kunwarlal नहीं बोल रहा हूं, मैं आपका शुभ चिंतक जॉन जानी जनार्दन बोल रहा हूं, जिसे आपने प्रिजन, जेल, कारागार में भिजवाया था और आपने मेरे दो लाख रुपए का नुकसान कर दिया था, दो लाख का। वो तो आपको चुकाना ही है ना।
क्या मैं दोबारा पुलिस को फोन करूं?
शौक से शौक से फोन कर लीजिए। अगर आप अपने बेटे की लाश, डेड बॉडी, मृतक शरीर देखना चाहती हैं तो शौक से फोन कीजिए।
लाश? क्या किया मेरे बच्चे को? कहाँ है मेरा बेटा?
तुम्हारा बेटा यही है मेरे पास, दूध पी रहा है, मैं उसे सीधा स्कूल से यहीं ले आया था। बस दो लाख रुपए कैश, धन, पैसा ले आओ और अपने सन पुत्र लड़के को ले जाओ।
भगवान के लिए ऐसा मत कहो, मैं इतने पैसे कहां से लाऊंगी?
ओहो, आपको क्या फिक्र है, बैंक तो खुद चल के आपके घर में आता है। आपका वो दोस्त मित्र फ्रेंड है ना Kunwarlal.
मैं उनसे पैसे नहीं ले सकती।
सोच लो, अगर मुझे पैसा नहीं मिला तो मैं तुम्हारे बेटे की गर्दन, मुंडी, नेक तोड़ दूंगा। कड़क।
नहीं नहीं, मेरे राजू को हाथ मत लगाइए, प्लीज प्लीज, मेरे राजू को कुछ मत कीजिए। I am requesting you please.
ओहो ठीक है, तुम रात तक पैसों का अरेंजमेंट, इंतजाम, प्रबंध कर दो, मैं आधी रात को फिर फोन करूंगा। Midnight, good night.
Hello,
तो ये वारदात कल सवेरे की है।
I beg your pardon sir, सुबह छह बजे की।
इंस्पेक्टर साहब, इंस्पेक्टर साहब, मेरे बेटे को कोई गुंडा उठा ले गया है, भगवान के लिए प्लीज जल्दी कीजिए ना।
एक मिनट, अगर हम उसे नहीं ढूंढ सके तो नौकरी हाथ से जाएगी। कहां जा सकता है?
गवाहों के मुताबिक दीवार कूद कर भागा था।
I beg your pardon sir, मेरे ख्याल में वो बिजली के खंबे के पास से भी गुजरा होगा, क्योंकि खंबा गीला था, जरूर उसने एक नंबर किया होगा।
ऑफिसर, मेरा बच्चा किडनैप हो गया है, वो लोग दो लाख रुपए मांग रहे हैं, अगर चौबीस घंटे में पैसे नहीं दिए तो वो मेरे बच्चे को मार डालेंगे।
हम जिसे ढूंढ रहे हैं उसका पता बताने वाले को दस लाख रुपए मिलेंगे।
सर, ये किस बिना पर कहा जा सकता है कि बिजली का खंबा इसलिए गीला हुआ कि उसने एक नंबर किया? कोई गवाह, कोई सबूत, कोई विटनेस?
उसके अलावा खंबा गीला करने की आदत किसको है?
मेरा बेटा गायब हो चुका है और आप मेरी बात नहीं सुन रहे हैं।
I beg your pardon sir, ये वही लड़की है जो अदालत में मंत्री जी के खिलाफ खड़ी हुई थी।
आई सी। मैडम ये लीजिए और इसमें आप अपनी रिपोर्ट लिख दीजिए। आपका बेटा कब, कहां और कैसे खोया, उसने किस रंग का पटा, I mean कपड़े पहने हुए थे। हम इंक्वायरी करके टीवी में फोटो भी दे देंगे, आपको खर्चा वर्चा नहीं करना पड़ेगा।
इंस्पेक्टर
ए लड़की, चलो चलो, सरकारी टाइम जाया मत करो।
I beg your pardon madam, जाइए।
एक्सक्यूज मी सर, कुत्ता।
अबे ओ इडियट, कुत्ता नहीं पप्पी, नहीं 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 पप्पी साहब, आई जी साहब का कुत्ता साहब।
रुकिए, गाड़ी रोकिए, रुकिए रुकिए, प्लीज प्लीज मेरी मदद कीजिए प्लीज।
संध्या, तुम कहो कैसे आना हो?
हमारे बेटे को कोई उठा ले गया है सूरज। न जाने उस मासूम को कहाँ छुपा रखा है। हमारा बेटा सूरज,
हमारा बेटा, क्या बकवास कर रही हो? ज़बान बंद रखो।
तुम चाहो तो उसे बचा सकते हो। इस वक्त तुम्हारे सिवा मेरा कोई नहीं है।
ओह,
मैं तुम्हारे पांव पड़ती हूँ।
तुम जैसी बहादुर औरत की आंखों में आंसू शोभा नहीं देते। तुम कोई मामूली औरत नहीं हो संध्या। एक घटिया नीच आदमी के कदमों में आज गिरना चाहती हो? हुँ? तुम्हारी खुददारी का क्या होगा? बेटा खो गया है इसलिए आंखों से इतने आंसू बह रहे हैं। तुम जैसी औरत का सड़कों पर रोते पीटते दौड़ना अच्छा नहीं लगता। ये तो औरत जात की तौहीन होगी देवी।
भगवान के लिए अपना बेटा न सही, एक मासूम समझकर तो उस पर तरस खाओ। वो बेचारा अपने हाथों से खाना भी नहीं खा सकता, भूख के मारे बिल पिला रहा होगा मेरा बच्चा। अपनी पत्नी ने सही, एक बेसहारा औरत समझकर तो मेरी मदद कीजिए प्लीज।
क्या हुआ सर, क्या हुआ? हमें बताइए ये कौन है?
कौन हो तुम? क्या हंगामा मचा रखा है?
दुखिया है बेचारी, किसी ने इसके बेटे को उठा लिया है।
देवी जी, आप मंत्री जी का समय क्यों बर्बाद कर रही हैं?
सर ये हमारा काम है, हम देख लेंगे। आप गाड़ी में बैठिए।
जरा
चलिए देवी, आइए आइए आइए, हमारे साथ आइए, चलिए।
Seven one zero four two.
हेलो हेलो हेलो, कौन है?
हेलो, मैं संध्या बोल रही हूँ।
संध्या? क्या बात है संध्या, तुम बहुत परेशान लग रही हो। बोलो संध्या, जवाब दो।
Kunwarlal जी, मेरे राजू को वो जानी जनार्दन उठा ले गया है। दो लाख रुपए मांग रहा है। कहाँ से लाऊंगी मैं इतने रुपए? हाँ, प्लीज मेरे राजू को बचा लीजिए। मैं राजू के बिना जिंदा नहीं रह सकती। भगवान के लिए मेरे राजू को बचा लीजिए।
शांत हो जाओ संध्या, Kunwarlal के होते हुए तुम्हारे बेटे को कुछ नहीं होगा। अब ये बताओ, उस बदमाश ने रुपए कहां मंगाए हैं?
कुछ नहीं बताया, उसने कहा वो आधी रात को फोन करेगा।
लगता है उसी का फोन है, फोन उठाओ।
हेलो,
टोंग टोंग, टाइम, वक्त, समय खत्म हो गया है।
उसी का फोन है।
Hello, John Johnny Janardan,
कौन है बे? बीच मिडिल दरमियान में टपक पड़ा है?
Kunwarlal नाम है मेरा। क्यों बे, सारे बदन में भौचाल आ गया? फोन ठीक से पकड़ चुहे, खुद बिल से निकल कर आ जा। अगर खोद के निकाला तो बुरा हाल करूंगा। बोल, कितनी रोटी चाहिए,
सिर्फ केवल ओनली दो लाख रुपए।
कहां पर लेकर आऊं?
ओ बिल्कुल नहीं बताऊंगा, नहीं तो तुम फोन पर ही मुझे लात ठोकर किक मार के मेरा बाजा बजा दोगे। ओहो भाई Kunwarlal, इतने खामोश क्यों हो?
तो तू क्या समझता है, तू मुझसे छुप सकता है?
ठीक करेक्ट, सही समझा। मैं ऐसी जगह पर हूं जहां Kunwarlal भी नहीं पहुंच सकता। आ,
एक बात कान खोलकर सुन ले कुत्ते, अगर बच्चे को कुछ हो गया ना तो तेरे खानदान का कोई नाम लेवा नहीं होगा।
आ,
हेलो, फायर ब्रिगेड, क्या आप बता सकते हैं कि अभी अभी शहर के किस हिस्से में आग लगी है? जनकपुरी। Thank you.
क्या हुआ मेरे बच्चे को?
धीरज रखो संध्या, कल सूरज निकलने से पहले तुम्हारा बेटा तुम्हारी गोद में होगा। चलो। तो आग इस जनकपुरी में लगी है, इसका मतलब है वो चूहा यहीं कहीं छुपा है। अब पता लगाना है कि इस इलाके में फोन किस किस के पास है।
ये इलाका तो झोपड़पट्टी है सर, फोन होना बहुत मुश्किल है।
लेकिन सर, वहां एक बदनाम होटल चंदना है, वहां फोन जरूर होगा।
होटल चंदना।
इस होटल के मालिक कहाँ हैं?
कहिए सर, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ?
मैं आधे घंटे से इस होटल का फोन ट्राई कर रहा था, लगता ही नहीं है। लगता है आपका फोन बहुत बिजी है।
नो सर, आधा घंटा पहले एक कस्टमर ने फोन किया था, उसके बाद से तो फोन खाली है।
कौन था वो कस्टमर?
वो एक डांसर और एक छोटे बच्चे के साथ ऊपर।
कौन से कमरे में?
वो तो बच्चे को लेकर चला गया, सिर्फ डांसर ऊपर है।
किस कमरे में?
आप चाहते क्या हैं सर?
वही जिसके लिए वो यहां आई है। ये लो।
No sir.
अरे ले लो यार, लो।
Room number five one seven sir.
कौन है?
जॉन जॉनी जनार्दन, दरवाजा खोलो। मनी, पैसा, धन मिल गया।
कौन है आप?
पहले ये बताओ जॉनी कहाँ है?
पता नहीं।
पता नहीं?
पता नहीं।
सचमुच नहीं?
नहीं।
मैं सोच रहा हूँ ये कटार की धार कितनी तेज है।
और मैं ये सोच रहा हूं कि अगर ये कटार इस गर्दन पे फिर गई तो ये सर इस जिस्म से अलग हो जाएगा।
क्या सोच रही हो देवी जी? कटार चलवा दूं या बताती हो?
बताती हूँ, बताती हूँ।
आप यहीं ठहरिए, अंदर हम लोग जाते हैं।
ठहरो, उस चूहे से हिसाब मैं खुद करूंगा।
अबे तो फिर रो रहा है साले। पहले भूख के मारे रो रहा था, मैंने बियर दी, फिर बियर के लिए तो मम्मी के लिए रोने लगा। इतना सा छोकरा है और मुझे इतनी तकलीफ, ट्रबल, कष्ट दे रहा है। अबे सुन, चुप हो जा, थोबड़ा बोला मैं तेरा। चुप। हाँ मारुति आओ। मुझे मालूम है कि जब भेड़िए की मौत आती है ना तो वो नगर, शहर, सिटी की तरफ भागता चला आता है। <laughs> ए बच्चा लोग, इसको जरा निचोड़ो, इसका अर्क, जूस, रस निकालो।
अबे जाड़िए, जूस, रस, अर्क किसका निकलता है अभी दिखाता हूं।
राजू, मेरा बेटा।
जाओ बेटे, अपनी मां के पास जाओ।
मम्मी। राजू, कहाँ थे मेरे बेटे? Kunwarlal जी, मेरे बच्चे की जान बचाकर आपने मुझे खरीद लिया है। इतना बड़ा एहसान किया है कि जिंदगी भर इसका बदला नहीं चुका सकूंगी। कभी मेरी मदद की जरूरत पड़े तो अपना सौभाग्य समझूंगी।
सॉरी संध्या जी, Kunwarlal कभी किसी के सहारे नहीं जीता है। बाय।
अंकल,
एक दिन मैं आपकी मदद करूंगा।
वादा?
वादा।
जो पार्टी जनता के अधिकारों की सुरक्षा नहीं कर सकती, उसे सत्ता में रहने का कोई अधिकार नहीं है। पुलिस की अयोग्यता और मंत्री की लापरवाही, विधानमंडल की अपघात बैठक।
मंत्री सूरज प्रकाश के कड़े व्यवहार के विरुद्ध विरोधी पार्टियों का संयुक्त विरोध।
ये खबरें अखबारों की सुर्खियों में छप रही हैं, रेडियो पे सुनी जा रही हैं, टीवी पे दिखाई जा रही हैं। मैंने सोचा था आप एक योग्य व्यक्ति, इसीलिए आपको मिनिस्टर बनाया था, लेकिन आप बिल्कुल असफल सिद्ध हुए। आपकी अयोग्यता की वजह से विपक्षी पार्टियां मंत्रिमंडल का इस्तीफा मांग रही हैं, त्याग पत्र मांग रही है। जब एक बेसहारा औरत अपने लड़के की रिहाई के लिए आपके पांव पकड़ रही थी, उस वक्त तो उसकी मदद करने के बजाय आप व्यक्तिगत दुश्मनी निकालने लगे। क्या यही मौका मिला था छिछोरापन दिखाने का? जो जनता के हितों की चिंता नहीं करता वो मंत्री पद के योग्य नहीं। जो पुलिस जनता के अधिकारों की सुरक्षा नहीं कर सकती वो जिम्मेदाराना ओहदों के काबिल नहीं।
मुख्यमंत्री महोदय, केवल मंत्रिमंडल का मुखिया होने के नाते आपको यह कतई अधिकार नहीं कि आप जैसे चाहें बातें करें। आप शायद भूल रहे हैं कि पार्टी के पचास प्रतिशत एम एल ए मेरी जेब में पड़े हैं। एक अविश्वास प्रस्ताव आपकी सेहत खराब कर सकता है। मैंने भी उसी राज्यपाल के समक्ष पद और गोपनीयता की शपथ ली है जिसके समक्ष आपने। हमारे पद जरूर थोड़े अलग अलग हो सकते हैं, मगर हमारी ताकत में ज्यादा फर्क नहीं। मुझे मंत्री आपने नहीं, हाईकमांड के आशीर्वाद ने बनाया है।
संभव है, लेकिन विडंबना है, आज हम उन्हीं कुर्सियों पर बैठे जिन पर वो महान नेता विराजमान होते थे जो निस्वार्थ जनता की सेवा करते थे। कल आप विधानसभा में ऑपोजिशन का जवाब देने के लिए तैयार हो जाइए, वरना मैं आपके त्याग पत्र का इंतजार करूंगा।
आप बूढ़े हो गए हैं। <laughs>
ऐसे ऐसे छोकरे हाई कमांड की धौंस देते हैं।
मंत्री जी, आपने आरोपों का क्या उत्तर दिया मुख्यमंत्री जी को? अपोजिशन ने आपसे त्याग पत्र की मांग की थी, क्या आप त्याग पत्र देंगे?
क्या आप उस फरिश्ते का नाम बता सकते हैं जिसने उस औरत के बच्चे को बचाया?
देखिए, मैं मुख्यमंत्री महोदय की कुशलता जानने के लिए आया था। कल वो सूखा पीड़ित इलाकों का दौरा करने के लिए गए थे, जहां वो फूड पॉइजनिंग के शिकार हो गए। अच्छा, जयराम जी की, आखिर आप चाहती क्या हैं? अगर आप ये समझती हैं कि कंवर के साथ मिलकर आप हमें नीचा दिखा देंगी, तो ये आपकी भूल है। हम सूरज हैं, हमें चमकने से कोई नहीं रोक सकता। हम दुनिया पर चमक कर ही रहेंगे।
तुम चाहे कितने भी ताकतवर हो जाओ, तुम्हारी पुलिस, तुम्हारी सरकार Kunwarlal को हिला भी नहीं सकती। वो चट्टान की तरह अटल है।
तुम तो उसके सामने बहुत छोटे आदमी हो।
हम जानते हैं संध्या, क्योंकि आप हमें पा नहीं सकी, इसलिए चलन में ऐसी घटिया हरकतें करती फिरती हैं।
मछली जाल में तड़पती है, जाल से निकलकर नहीं सूरज साहब। और गंदे खेल तो हमेशा आप लोग खिला करते हैं, क्योंकि डर हमेशा आप लोगों को लगा रहता है कि अगर सिर्फ सिर्फ दो एम एल ए ने साथ छोड़ दिया तो सारी मिनिस्ट्री हाथ से निकल जाएगी। मिनिस्टर तो एक भिखारी भी बन सकता है अगर उसे वोट मिल जाए, लेकिन अगर आपकी मिनिस्ट्री चली गई तो आपको कोई भीख भी नहीं देगा। सचमुच तुम राजनीति के लिए सही आदमी हो, लेकिन अपने बेटे और अपनी जिंदगी पर तुम्हारा मनु साया कभी नहीं पड़ने दूंगी। सूरज और संध्या का मिलन कभी हो ही नहीं सकता। जब जब संध्या आएगी सूरज को अपना मुंह छुपाना ही पड़ेगा। मेरी दहलीज पर तुम्हारे कदम मेरी शांति को भंग करने वाले तूफान की तरफ इशारा करते हैं जो थम चुका है। तुम्हारा इस घर में अपने कदम नहीं रखना।
केवल बकबकाने से भाग्य नहीं बदला करता संध्या। विनाश काले विपरीत बुद्धि, दुर्भाग्य। अब तो हम तुम्हारे लिए प्रार्थना भी नहीं कर सकते।
मम्मी, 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 ये अंकल कौन है?
हम
ये अंकल नहीं मंत्री जी बेटे। You can go now.
भाई हिसाब किताब में तो आदमी को बराबर होना चाहिए।
कहा ना दस लाख में काम नहीं होता।
आप
सरकार जी इक्कीस लाख लेकर आए थे। और
गलत बोल रहा हूँ।
नमस्कार नेताजी।
नमस्कार नमस्कार, तुम बैठे रहो।
मंत्री साहब हैं?
बिल्कुल हैं जी, और आपकी प्रतीक्षा भी कर रहे हैं। क्यों श्याम प्रसाद जी?
सत्यवचन राम प्रसाद जी, आओ देखो
वो आ गए।
नमस्कार साहेब, नमस्कार। पाए लागू सरकार।
<laughs> सुखी रहो सुखी रहो। कैसा चल रहा है बालक?
सब ठीक है साहेब, कहिए कैसे याद किया?
बहुत दिनों से नजर थी तुम पर, सोचा कुछ कर ही डाले तुम्हारे लिए। जानते हो राजनीति क्या है और कितनी ताकत है इसमें?
जी सरकार, लोग कहते हैं कि इंसान दस उंगलियों में चक्र लेके पैदा हो या फिर नेता बन जाए, दोनों ही तरह राज करेगा।
<laughs> बस वही राजगद्दी हम तुम्हें सौंपना चाहते हैं। सोच रहे हैं अपनी पार्टी के सेवा संघ का तुम्हें प्रेसिडेंट बनवा दें, हा? मगर हमें यह मालूम ही नहीं कि तुम कितने पॉपुलर हो और जनता में तुम्हारी क्या इमेज है। हा?
साहेब मैं बहुत मशहूर हूं, हर पेपर में मेरा नाम छपता है।
बालक, राजनीति में अगर कुछ अच्छा स्थान बनाना चाहते हो तो जनता पर जादू चलाने के लिए कुछ चमत्कार करने पड़ेंगे।
सरकार, केवल आपका आशीर्वाद चाहिए, फिर देखिए जंगा का चमत्कार।
पिछले दिनों अखबारों में खबर छपी थी, पब्लिक प्रोसिक्यूटर की जूनियर, क्या नाम है उसका, हाँ संध्या, उसका बच्चा अगवा हो गया और हम पर यह आरोप लगाया गया था कि हमने कोई एक्शन नहीं लिया। यहां तक कि पुलिस ने भी उस औरत का साथ नहीं दिया और एक अजनबी फरिश्ता उस बच्चे को वापस ले आया। अब अपोजिशन वाले हमसे ये कहकर त्यागपत्र की मांग कर रहे हैं कि हमने बड़ी ही कठोरता का परिचय दिया।
पढ़ा था तुमने?
सरकार, पढ़ा तो था, उससे आपकी बड़ी बदनामी हुई थी।
और वो अनजान फरिश्ता और कोई नहीं, Kunwarlal है, जो अपनी चाल में कामयाब हो गया। खैर, हम अब उसे ऐसा सबक सिखाना चाहते हैं जिससे कि वो कांप उठे और आइंदा इस बात का ख्याल रखे कि सूरज प्रकाश को छूते ही वो जलकर राख हो जाएगा। इसलिए अब उसे उसी की तरह का झटका देना अति आवश्यक है।
मुझे क्या करना होगा सर?
उसके तमाम अड्डों को तहस नहस कर दो, बस।
सरकार, Kunwarlal तो दो नंबर वालों का बेताज बादशाह है। उसके मामले में टांग अड़ाने का मतलब है खुद अपनी कब्र खोदना। सरकार, उसकी पहुंच तो मुख्यमंत्री तक है।
इसी को कहते हैं एक तीर और दो निशाने। तुम Kunwarlal को बर्बाद करो और हम मुख्यमंत्री से भुगत लेंगे।
तो फिर मेरे लिए क्या हुक्म है?
मजदूरों और उनके लीडरों को इकट्ठा करो और हड़ताल शुरू कर दो।
लेकिन साहब, बिना कारण स्ट्राइक कैसे हो सकती है?
देखो बालक, Kunwarlal की एक शराब की दुकान चर्च से लगी हुई है और एक परमिट बार मंदिर से दो कदम की दूरी पर है। तुम इस बात पर हंगामा खड़ा कर सकते हो कि इससे हर धर्म के लोगों को असुविधा होती है, उनकी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचती है। बस धर्मों के ठेकेदार तुम्हारे साथ हो जाएंगे और उनकी सहायता से तुम कंवर की बर्बादी भी कर सकोगे और हम शांति कायम करके जनता के समक्ष धर्मनिरपेक्ष होने का श्रेय भी प्राप्त कर लेंगे।
Kunwarlal मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, Kunwarlal मुर्दाबाद, Kunwarlal मुर्दाबाद, Kunwarlal मुर्दाबाद, Kunwarlal.
भाई मेरी बात तो सुनो, ये सब तोड़फोड़ क्यों कर रहे हो भाई? आराम से मेरी बात तो सुन लो। आओ आओ, आराम से बैठ के बातें करते हैं प्लीज। देखो भाई मेरी बात सुनो, ये सब तोड़फोड़ क्यों कर रहे हो? पैसे के लिए ना, मैं तुम्हें पैसे देता हूँ, ये लो ये लो इतने सारे पैसे, लेकिन अपने दोस्तों से कहो ये बंद कर दें, ये हंगामा क्यों कर रहे हैं वो लोग?
सारी बर्बादी मैंने अपनी आंखों से देख ली है। सम्राट अशोक ने कालिंगा के मैदान में जब सिपाहियों की लाशें देखी तो उनका मन पश्चाताप से भर आया था, लेकिन Kunwarlal के मन में बदले का तूफान उठ रहा है। मेरे खिलाफ उठने वाले हाथ किसी के इशारे पर उठे हैं, उस इशारा करने वाले का सर धड़ से अलग करने का वक्त आ गया है। जगन, जिन हाथों ने मेरी बर्बादी के लिए इशारा किया है उन्हें उनके कांधों से अलग करना पड़ेगा। Go ahead.
देखो भाई, तुमने जो पैसे दिए थे ना वो मेरे पास ही है। तुम अगर चाहो तो इन्हें ले जाओ। हाँ ले जाओ इन्हें, जाओ।
इसके शहीद होने का लाभ उठाइए वकील साहब, ये मौका हाथ से न जाने दीजिए। जगन को सजा होनी ही चाहिए।
सजा तो हो ही जाएगी सर, लेकिन ऐसे गवाह होने चाहिए जिन्होंने जंगा की हत्या होते हुए अपनी आंखों से देखा हो और अदालत में जाके जोरदार गवाही दे सके।
अरे तो हम किस मरज की दवा हैं? क्यों ना प्रसाद जी?
सत्यवचन श्याम प्रसाद जी।
अरे भूल गए, कतनी बार हमारी गवाही की वजह से कतने अपराधी छूट गए। हाँ।
अजी कितने कातिलों को और बलात्कारियों को हमने अपनी गवाही के चमत्कार से बचाया है।
हाँ।
हमारी शक्ल देखते ही जज साहब फैसला सुना देते हैं, जिसकी तरफ से इन दोनों की गवाही है वो निर्दोष ही होगा।
हाँ।
क्यों श्याम प्रसाद जी?
सत्यवचन राम प्रसाद जी।
हाँ।
हाँ। परंतु पीपी साहब भूल गए हैं कि इन्हें धोबन के बलात्कार वाले केस से हमने बचाया था।
और हमारी गवाही से ही साबित हुआ था कि पीपी साहब तालाब पर सिर्फ मछली का शिकार करने गए थे।
किसी भी हाल में वकील साहब, जगन इस केस में बच जाना चाहिए।
सर बहुत बहुत मुश्किल नजर आ रहा है। वो वो बेवकूफ रंगे हाथों पकड़ा गया सर।
अपने क्लाइंट को बेगुनाह साबित करना ही वकील की काबिलियत साबित करता है।
हाँ सर, लेकिन आप समझते क्यों नहीं है? सारे हालात हमारे खिलाफ हैं। उन लोगों ने दो ऐसे गवाह पकड़ लिए हैं, वो वो बातें करना शुरू कर दे तो घंटों मजमा लगा रहे सर। नेता है दोनों सर, नेता है। झूठ इतने विश्वास से बोलते हैं कि मुर्दे को भी कातिल साबित करके उसे फांसी पर चढ़ा दे सर। आज तक उन लोगों ने जितनों के खिलाफ गवाही दी है उ, उन लोगों का अंत सिर्फ जेल में हुआ है। बस सर, हमें तो अब प्रार्थना करनी चाहिए कि कहीं जगन को उम्र कैद न हो जाए।
जगन का बाल भी बांका नहीं होगा। वो Kunwarlal का आदमी है। मैं पैसा पानी की तरह बहा दूंगा, जमीन आसमान एक कर दूंगा।
Hello, Sandhya speaking.
संध्या, मैं Kunwarlal बोल रहा हूं।
आप?
मुझे तुमसे एक जरूरी बात करनी है।
क्या बात क्या है?
कानून की सारी किताबें उलट पुलट कर डालो संध्या, लेकिन जगन को इस केस में सजा नहीं होनी चाहिए।
सर, बेकार में वक्त और पैसा बर्बाद किया जा रहा है। जिस केस को मुझ जैसा तजुर्बेकार और सीनियर एडवोकेट नहीं जीत सका, उस केस को ये बेचारी चार दिन से वकालत करने वाली क्या जीतेगी सर?
Kunwarlal जी, मैं ये केस जरूर लड़ूंगी, आप मुझ पर छोड़ दीजिए। जगन को आजाद कराना मेरी जिम्मेदारी है।
Thank you.
हम कसम खाकर कहते हैं जो कुछ कहेंगे सच कहेंगे और सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे, क्योंकि हमें झूठ कहने की आदत ही नहीं। क्यों श्याम प्रसाद जी?
सत्य वचन राम प्रसाद जी।
एक अप्रैल गुड फ्राइडे की रात को ठीक साढ़े दस बजे जो घटना मृतक जंगा के घर में घटी, क्या आप उसे अदालत के सामने बयान करेंगे?
हम जी हाँ, उस मैं मैं मैं, मैं बताता हूँ।
एक एक करके प्लीज।
ठीक उस दिन साढ़े दस बजे रात को <laughs> जज साहब, हाँ जज साहब, एक अप्रैल की रात को ठीक साढ़े दस बजे जब हम जंगा के घर में बैठ के गधों की पैदावार और उनके पालन पोषण के बारे में भाषण करने की चर्चा कर रहे थे, ठीक उसी समय जंगा के घर में जगन हाथ में उस तरह लेकर घुसा
और फिर उसने वस्त्रा खोला, जेब से चमड़े का पट्टा निकाला और लगा वस्त्रे को धार करने। फिर उसने जंगा की गर्दन पकड़ ली। हम समझे हज्जाम है, दाढ़ी बनाने आया होगा, लेकिन अचानक जगन ने जंगा का पेट फाड़ दिया।
खून की नदी बहने लगी सरकार, हम तो पत्तों की तरह कप कपाने लगे। डर के मारे हमने आंखें बंद कर ली और जब आंख खोली तो जंगा स्वर्गवासी हो चुका था।
Your honour, इन दोनों माननीय नागरिकों की गवाही ये बात साबित करने के लिए काफी है कि स्वर्गीय जंगा की मौत जगन के हाथों हुई। इसलिए your honour, मैं अदालत से दरखास्त करूंगा कि अपराधी जगन को सख्त से सख्त सजा दी जाए। That's all your honour.
Any cross examination?
Yes your honour.
नमस्ते।
मैंने सुना है कि आप दोनों बड़े अच्छे प्रवक्ता हैं। भाषण देने में आप दोनों का तो जवाब ही नहीं।
अच्छे? अजी महान कहिए महान, अगर रोक टोक ना हो तो छह छह घंटे तक भाषण दे सकते हैं।
अभी कुछ दिन पहले मैं अपनी एक अमीर सहेली के साथ डांस का प्रोग्राम देखकर वापस लौट रही थी। तैमूर नगर में किसी का भाषण चल रहा था, आदमी बहुत अच्छा बोल रहा था। मेरी सहेली ने कहा कि अगर इस आदमी का मुझे पता चले ना तो मैं तो उसे सोने की एक मोटी चेन भेंट कर दूं। <laughs> और अभी अभी जब आपकी आवाज सुनी ना तो मैं सोचने लगी कि शायद वो दोनों आप ही तो नहीं थे।
श्याम प्रसाद जी बता दो।
हाँ राम प्रसाद जी, ऐसा मौका हाथ नहीं आएगा। नाम का नाम, माल का माल।
<laughs> असल में देवी जी बात यह है कि उस रात को हम ही दोनों भाषण दे रहे थे।
अच्छा अच्छा, ये बताइए आपने भाषण कितने घंटे तक दिया था?
तीन तीन घंटे दिया भाषण हम दोनों ने, मतलब पूरे छह घंटे।
मतलब सुबह तक?
हाँ, भोर हो गई थी,
सूरज निकल आया था।
आ, एक अप्रैल गुड फ्राइडे, रात को साढ़े दस बजे आपने तैमूर नगर में भाषण दिया।
दिया।
तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि उसी समय आप दोनों जंगा के घर पर भी थे?
हाँ, एक ही समय पर।
दो दो जगह कैसे हो सकते हैं?
तो फिर आपने जंगा की हत्या होते हुए कैसे देख ली, जबकि आप दोनों तो भाषण दे रहे थे?
हाँ, कंपनी बाग से तो जंगा का घर तो दिखाई ही नहीं देता।
तो हम कैसे देख सकते थे? हाँ।
इसका मतलब ये हुआ कि आपने जंगा की हत्या होते हुए नहीं देखी।
नहीं देखी।
Your honour, अब यह साबित हो गया कि ये गवाह झूठे और किराए के हैं। अब एक बात जाहिर है कि कोई अपने मकसद के लिए मुकदमे को हवा दे रहा है। जरूरी सबूत और डॉक्टरी सर्टिफिकेट्स मैं अदालत में पेश कर चुकी हूं, जो मेरे क्लाइंट जगन को बेगुनाह साबित करने के लिए काफी हैं। इसलिए मैं अदालत से दरख्वास्त करती हूं कि मिस्टर जगन को बेगुनाह मानकर उसे बाइज्जत बरी किया जाए।
सॉरी संध्या, आज थोड़ी ज्यादा हो गई, लेकिन इसकी जिम्मेदार तुम हो, क्योंकि तुमने हमारी हार को जीत में बदल डाला। Congratulation।
Thank you so much. नहीं बस और मत पीजिए।
अरे संध्या, ये शराब मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। इस कमबख्त में तो असर ही नहीं है, क्योंकि इस सीने में जो ज्वालामुखी उबलते हैं वो तो शांति नहीं होते, वो तो इस तरह जैसे शिवजी के कंठ में विष। ये शराब मेरा कुछ नहीं कर सकती। <laughs> शैतान कहीं की होठों ही होठों में मुस्कुरा रही है, देखने में कितनी मासूम, पर बाप रे बाप, अदालत में वो धुआंधार बहस कर डाली कि बेचारे पब्लिक प्रोसिक्यूटर के चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी। <laughs> जानते हो, आज से हमारे कन्वर एंटरप्राइजेस के केसेस कौन लड़ेगा? हमारी संध्या।
सर ये क्या हो रहा है सर? मेरा क्या होगा?
आपका? आप विश्राम करेंगे। हमें खुशी है कि आज तक आप हमारे केसेस लड़ते रहे।
सर
आज के बाद आप संध्या के जूनियर की हैसियत से काम करेंगे। <laughs> और तब तक अपनी राय नहीं देंगे जब तक वो न मांगे।
जूनियर? न मांगे।
<laughs> सलीम, आज से संध्या हमारी और हमारी कंपनी की वकील है। कल का सूरज निकलने से पहले वो पेन जिससे ये लिखे, वो सैंडल जो ये पहने, वो कपड़े जो इसके बदन की शोभा बढ़ाए, और वो घर जिसमें ये रहे, सब हमारी तरफ से हमारी कंपनी की शान के मुताबिक दिया जाए।
आपकी खुशी केस जीतने का तो नतीजा नहीं है। आज आप में नई प्रेरणा देख रही हूँ, है ना?
करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट।
मैंने पहली बार जिसे प्यार किया वो तुम हो, वो तुम हो। मैंने पहली बार जिसे प्यार किया वो तुम हो, वो तुम हो। एक पत्थर का आईना जिसने बना दिया वो तुम हो, वो तुम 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 हो, वो तुम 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 अरे तुम हो। है ऐसी कौन हसीना जो तुम जैसी हो ज़हीना, तुम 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 अरे तुम तुम। है ऐसी कौन हसीना जो तुम जैसी हो ज़हीना, इंसान क्या जीवन को भी सिखला सकती हो जीना। तुम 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 अरे तुम तुम, जिसके दम पर जहां जीत लिया वो तुम हो, वो तुम हो, वो तुम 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 हो, वो तुम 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 अरे तुम हो। ये मैंने पहली बार जिसे प्यार किया वो तुम हो, वो तुम हो। माशूका दुनिया को मार दूं ठोकर, बस मेरी रहो जो होकर। अरे तुम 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 है तुम तुम। दुनिया को मार दूं ठोकर, बस मेरी रहो जो होकर। मैं और न कुछ भी चाहूं, मिल जाओ सब कुछ खोकर। वो तुम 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 तुम। शोले को जिसने फूल किया वो तुम हो, वो तुम हो, वो तुम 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 तुम, वो तुम हो, वो तुम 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 तुम, वो तुम हो। मैंने पहली बार जिसे प्यार किया वो तुम हो, वो तुम हो। माशूका।
तो लाज शर्म दोनों ने बेच खाई है। खुलेआम हाथों में हाथ डालकर घूमते हैं।
हाँ सर, समाज की नीति और सिद्धांतों को बिल्कुल भूल चुके हैं। मैंने कहा ये क्या हो रहा है? आप तो जानते हैं मैं सत्यवादी हूं, ये सारी चीजें मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है सर। मैंने तो कह दिया कि आप संध्या देवी को अपना पर्सनल लॉयर बना लीजिए और मुझे आज्ञा दीजिए।
वकील साहब, उसके कुकर्मों को रोकने के लिए आपका नौकरी छोड़ देने से ही काम नहीं चलेगा। उसके लिए आपको हमारा साथ देना होगा।
हुँ?
उसकी गतिविधियों से पूरी जानकारी करानी होगी।
क्या बात करते हैं सर? अगर Kunwarlal को यह भी पता चल गया कि मैं यहां आया हूं तो वो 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 मुझे जान से मार डालेगा सर।
वकील साहब, आपके लिए एक मंत्री के बंगले से सुरक्षित जगह और क्या हो सकती है? आपकी सुरक्षा की जिम्मेदारी सरकार की है। अगर आप कंवर को कानून के हवाले करवाने में मदद करेंगे तो सरकार आपकी भली भांति रक्षा करेगी।
सर, मैं अपनी जान की जोखिम उठाकर आपको बता रहा हूं, मेरी जिंदगी की सुरक्षा अब आपके हाथ में है। Kunwarlal के पास काले धन का ढेर लगा हुआ है। कल ही गोदाम में नाजायज माल इतना सारा भरा गया है सर कि अगर अगर छापा मारा जाए तो रंगे हाथों पकड़ पकड़ सकते हैं।
सुन रहे हैं आप? आपके शासन में अपराधी कैसे आजाद घूम रहे हैं, हमारी तरफ क्या ताक रहे हैं? जाइए और इसके गोदामों पर जाकर छापा मारिए, और अगर जरा सा भी सबूत मिल जाए तो उसे एन एस ए के अंतर्गत गिरफ्तार कर लीजिए।
Where is mister Kanwarlal?
It's
Sir sir income tax का छापा पड़ गया सर।
Income tax? कितना कैश है यहां पर?
सर लगभग पचास लाख रुपया।
जल्दी से बैग में भरकर मुझे दे दो।
सर आप
लेकिन सर आप
Don't argue, do as I say. जल्दी करो, हरी अप।
Yes sir.
Okay.
सब अपनी अपनी जगह पर बैठे रहिए, हम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से आए हैं।
आपके वारंट, गोदामों पर छापे, सब बेकार। उसका कुछ नहीं बिगाड़ सके। वो अपना सारा काला धन इकट्ठा करके भाग निकला। उसका हर बार हमारी जान लेने के लिए, उसका हर कदम हमारी बदनामी के लिए है।
क्या करें सर, कोशिश तो बहुत की, पर कमबख्त मछली की तरह फिसल जाता है। लेकिन आप घबराएं नहीं सर, इस बार मौका नहीं देंगे। चौबीस घंटे के अंदर उसका इंतजाम हो जाएगा।
आप सुनिए, जब तक Kunwarlal हमारे रास्ते में है हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं।
हमें अपनी मंजिल पाने के लिए उसे रास्ते से हटाना ही होगा।
सूरज प्रकाश, तू मेरे धीरज को हिंसा में बदलने की कोशिश कर रहा है, अपनी मौत को दावत दे रहा है। दूसरों का सीना चीरने की ताकत तो मुझ में बचपन से ही आ गई थी, लेकिन अपने ही पाले हुए गद्दारों को माफ करने का धीरज अभी तक नहीं आया। जब मुझे पता चला कि मेरे राज खोलने वाला कोई मेरा ही अपना आदमी है, तो मैंने दुआ की कि वो सलीम और जगन ना हो। मुझे खुशी है कि वो गद्दार तुम में से नहीं है। कल हालात तुम्हें झुकने पर मजबूर कर सकते हैं। कोई मजबूरी ऐसे हालात पैदा कर सकती है कि तुम्हारा विश्वास मुझ पर से उड़ जाए। अगर ऐसी नौबत आ जाए तो गद्दारी के बजाय मुझे गोली मार देना।
सर, जिस समय आपको ऐसा लगे आप हमें गोली मार दीजिएगा सर।
हाँ सर, लेकिन ऐसी बातें मत कीजिए, आपके चेहरे की मायूसी हमसे बर्दाश्त नहीं होती।
वो नमक हराम वकील उत्तम लाल इसका जिम्मेदार है। वो कल सुबह की फ्लाइट से राजधानी जा रहा है, लेकिन उत्तम लाल कल सुबह का सूरज नहीं देखेगा।
उत्तम लाल जी, हम आपके आभारी हैं।
Thank you sir,
आपने Kunwarlal के राज बताकर हमारी और हमारी सरकार की मदद की है।
thank you sir,
आपने सही मायने में देश की सेवा की है।
thank you, thank you very. मगर मंत्री महोदय साहब, मुझे प्रशंसा की नहीं, मुझे सुरक्षा की जरूरत है। अब तक तो उन लोगों को मेरी गद्दारी का पता भी चल गया होगा। वो लोग मुझे जान से मार डालेंगे सर। मुझे सिक्योरिटी चाहिए सर, प्रशंसा, I mean सुरक्षा सर।
डरवाने कई जरूरत नहीं थी वकील साहब, ये लीजिए पचास हजार रुपए और हवाई जहाज का टिकट।
अरे तुमने कहीं खबर न थी, इसका क्या करूं सर?
कल आप राजधानी जाएंगे, उसके खिलाफ गवाह तैयार किए जाएंगे। हमने हवाई अड्डे पर पत्रकारों को बुला रखा है। वहां आप पत्रकारों को कंवर की गतिविधियों के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी देंगे। राजधानी में आपको हाई कमांड का विशेष आतिथ्य मिलेगा। पंद्रह दिन आपकी जिंदगी रंगीन बना दी जाएगी और जब आप लौट कर आएंगे तो इस राज्य का मुखिया ही बदल चुका होगा, यानी कि हम मुख्यमंत्री होंगे और Kunwarlal जेल की सलाखों के पीछे सड़ रहा होगा। आप क्यों चिंता करते हैं? अब तो आप हमारे अंतरंग हैं भाई। <laughs>
मंत्री जी, मैं सुबह राजधानी जरूर जाऊंगा, मगर वो मुझे सुबह तक जिंदा रहने देगा तब जाऊंगा ना। वो मुझे रात में ही मार डालेगा सर।
आप डरिए मत वकील साहब, एयरपोर्ट पहुंचने तक हम आपके साथ ही रहेंगे।
Room service. हाँ नमस्कार महिला जी, ये कमरा नंबर तीन सौ दो है। दो विदेशी लार्ज विस्की और सोडा भिजवा दीजिएगा। धन्यवाद। मैं आज्ञा लूंगा उत्तम लाल जी, मुझे जरूरी मीटिंग में जाना है। Mister Patel, आप इनकी सुविधा का ध्यान रखिएगा।
Yes sir. Sure sir.
अच्छा नमस्कार।
ये क्या हो रहा है?
आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, आप बैठिए,
बैठूं आराम से।
बैठिए आराम से।
ओके, बस बस, इनफ इनफ। उन लोगों ने अगर विस्की में ही जहर मिला दिया होगा तो? ये, इसका चेहरा देखकर ही मुझे शुबा हो गया। इसे कहिए कि ये ये शराब पीकर दिखाए।
ये शराब पियो,
पियो, पीते हो कि नहीं?
पीता है कि नहीं?
अरे देखा, यही होने वाला था मेरे साथ। अरे जाओ जल्दी जाओ, मंत्री जी को खबर दो, पुलिस को बुलाओ, गवर्नमेंट को बुलाओ।
चलो जल्दी चलो, जल्दी चलो।
<laughs> बच्चों, मैं कोई टुच्चा मुच्चा वकील नहीं हूं, उत्तम लाल हूं, उत्तम लाल, सबसे उत्तम। <laughs> ये क्या हो रहा है?
सर सर सुनिए सर,
सर सुनिए सर, गजब हो गया सर, सर सर गजब हो गया सर।
सुनिए सर, सर कंवर के आदमी कमरे में पहुंच गए सर।
बेटी, अब इस अनाथालय को चलाना मेरे लिए बहुत ही कठिन हो गया है। बड़े आदमियों के पास चंदा मांगने जाता हूँ तो कहते हैं हम भी अनाथों की तरह बिल्कुल निर्धन हैं।
हाँ मैं जानती हूँ शास्त्री जी, एक छोटी सी भेंट लाई हूँ, ये पचास हजार का चेक। आप तो जानते हैं शास्त्री जी, इस अनाथालय ने इस अनाथ संध्या को पाल पोस कर बड़ा किया, माँ बाप दोनों का प्यार दिया। ये पैसे देते हुए मुझे लग रहा है जैसे मैं अपने बूढ़े माँ बाप की सेवा कर रही हूँ। ले लीजिए ना।
बेटी, माँ बाप तब गौरव महसूस करते हैं जब औलाद पसीना बहाकर ईमानदारी से दो पैसे कमा के ला के देती है। गलत ढंग से कमाई हुई दौलत मनुष्य के लिए शराब बन जाती है।
फिर भी अगर तेरी आत्मा कहती है कि ये तेरी मेहनत की कमाई है तो ला दे दे। बेटी संध्या, एक दिन तूने ही कहा था कि पेशा केवल पेट पालने के लिए नहीं होना चाहिए, उसके लिए कोई मर्यादा भी चाहिए। मगर आज तू क्या कर रही है? किन का साथ दे रही है? काला कोट पहन के अदालतों में पेचदार बातें करके किन का साथ दे रही है तू? जो हमारे नेताओं के कातिलों को फांसी के फंदे से बचाने की कोशिश कर रहे थे उनका।
ऐसी क्या बात हो गई संध्या?
शास्त्री जी के सीधे से सवाल का मैं जवाब नहीं दे सकी कि क्या ये पैसा मैंने ईमानदारी से कमाया है। आपके इतने एहसान हैं मुझ पर, मैं हर हालत में आपके साथ हूं, लेकिन मैं उन लोगों में से भी नहीं हूं जो आपकी दौलत और ताकत की वजह से आपके सामने तो खामोश रहते हैं, लेकिन आपकी पीठ के पीछे बुरा बोलने से नहीं रुकते। प्लीज छोड़ दीजिए ये सब, बदल डाले खुद को ताकि लोगों के मुंह पर ताले लग जाएं।
संध्या, कानून तुमने किताबों में पढ़ा है और मैंने जिंदगी के सबक के जरिए जाना है। अब यही मेरी जिंदगी का रास्ता है और वही लोग मेरे साथ चल सकते हैं जो लोहार की भट्टी में तपते हुए लोहे की तरह हों और जिंदगी के हथौड़े की हर चोट को सह सकें। अगर तुम में इतना धीरज न हो तो अपनी मर्जी से जब चाहो मेरा साथ छोड़ सकती हो।
कौन पत्थर दिल होगा जो आपका साथ छोड़ सकेगा, लेकिन समाज आप जैसे देवता को शैतान कहता है।
समाज के उन देवताओं के चेहरे से जरा नकाब तो हटाओ, वहां शैतान ही शैतान नजर आएंगे। काश तुमने भूख का शिकार मेरे गरीब बाप की मौत देखी होती, मेरी बीमार मां का रातों को जागना और तड़पना देखा होता। मां की मौत पर उसकी चिता की लकड़ियों के लिए समाज के ठेकेदारों के आगे गिड़गिड़ाना देखा होता। अगर दस साल का मासूम Kunwarlal अपनी मां की लाश को अपने कमजोर हाथों से शमशान तक खींचकर न ले गया होता तो उसे चील और कौवे खा गए होते। ये सब कुछ मैंने सहा है, मैं जानता हूं जिंदगी क्या है।
अतीत की कड़वाहट को भूलकर अपने आप को बदला जा सकता है, और अगर आप ना बदले तो समाज Kunwarlal जैसे देवता को सदा शैतान ही कहता रहेगा।
यहाँ देवता कौन है, कौन यहाँ शैतान? देवता और शैतान का संगम होता है हर इंसान। देवता और शैतान का संगम होता है हर इंसान। यहाँ देवता कौन है, कौन यहाँ शैतान? देवता और शैतान का संगम होता है हर इंसान, होता है हर इंसान। देवता और शैतान होता है हर इंसान।
कोई किसी भी दिशा में रहे सूरज पूरब से निकलेगा। इंसानी फितरत भी अटल है, कौन है जो इसे बदलेगा। कोई किसी भी दिशा में रहे सूरज पूरब से निकलेगा। इंसानी फितरत भी अटल है, कौन है जो इसे बदलेगा। किसे भला किसे बुरा कहोगी, भला बुरा हर इंसान। यहाँ देवता कौन है, कौन यहाँ शैतान। देवता और शैतान का संगम होता है हर इंसान, होता है हर इंसान। देवता और शैतान होता है हर इंसान। जिसमें जितनी अच्छाई होती है उतनी बुराई, पाप और पुण्य मिलाकर ही दुनिया कुदरत ने बनाई। जिसमें जितनी अच्छाई होती है उतनी बुराई, पाप और पुण्य मिलाकर ही दुनिया कुदरत ने बनाई। मेरा ज़मीर है मेरी अदालत, पहचाने हर इंसान। यहाँ देवता कौन है, कौन यहाँ शैतान। देवता और शैतान का संगम होता है हर इंसान, होता है हर इंसान। देवता और शैतान होता है हर इंसान।
मंत्री सूरज प्रकाश की सुरक्षा प्राप्त होते हुए भी वकील उत्तमलाल की मृत्यु हो गई, परंतु मंत्री महोदय ने अपनी अयोग्यता से शर्मिंदा होकर भी त्यागपत्र नहीं दिया। इससे पहले भी अनेक अवसरों पर मंत्री जी अयोग्य सिद्ध हो चुके हैं। धीरे धीरे हर वर्ग के लोगों का विश्वास खोते जा रहे हैं। लिखा है विशेष प्रतिनिधि ब्रज शर्मा ने।
हम्म, ये ब्रिज शर्मा कौन है?
कौन है भाई ये ब्रज शर्मा?
उसका कलम तो तलवार से भी तेज है सर। क्यों श्याम प्रसाद जी?
सत्य वचन राम प्रसाद जी, एक बार आदमी तलवार के वार से बच सकता है, लेकिन उसके कलम के वार से नहीं।
टुकड़े कर दो उस कुत्ते के, लाश भी ना पहचान में आए, ताकि हमारे खिलाफ आवाज उठाने से पहले हर कोई अपना अंजाम सोच ले।
जानती हो संध्या, मैं तुम्हें यहां क्यों लेकर आया हूं? जिंदगी में पहली बार किसी के सामने अपनी जिंदगी की किताब का हर एक पन्ना खोल देना चाहता हूं। अपने दिल का गुबार निकालने के लिए ऐसी जगह चाहिए थी। मेरी जिंदगी में कोई जिंदगी नहीं है संध्या। हालांकि नजर की हद तक फैली हुई दुनिया खरीद सकता हूं, लेकिन एक दिल ऐसा नहीं खरीद सका जो मुझसे सचमुच हमदर्दी रखता हो। लेकिन एक हमदर्द से तोहफे में तो मिल सकता है। संध्या, मैं एक अच्छा इंसान बनना चाहता हूं, प्यार के माहौल में जीना चाहता हूं। मेरी ख्वाहिश को हकीकत का लिबास पहना दो संध्या, प्लीज। संध्या, अगर तुम्हारा साथ मिले तो मैं सब कुछ कुर्बान कर दूं, उस जिंदगी की तरफ पलट कर भी ना देखूं जो जी रहा हूं। मैंने कभी तुम्हारे अतीत के बारे में नहीं पूछा, ना ही मैं जानना चाहता हूं। बस संध्या के साए में कुछ पल गुजारने को मिल जाए, यही बहुत है मेरे लिए।
कोई बदनसीब ही होगी जो आप जैसे महान इंसान का तोहफा कबूल करना अपना सौभाग्य न समझे। और मैं वैसे ही बदनसीब हूं, किसी के बच्चे की मां, किसी और की पत्नी बनना मेरा अधिकार नहीं है।
मैंने तो सिर्फ दिल पर अधिकार चाहा है संध्या, शरीर पर नहीं।
माफ कीजिए Kunwarlal जी, जिसके शरीर का कोई अंग कटा या टूटा हो वो जानवर भी बलि नहीं चढ़ाया जाता। मैं किसी जालिम के शिकंजे में कैद हूं। मुझ जैसी औरत आप जैसे महान इंसान के साथ नहीं रह सकती। माफ कीजिए मुझे।
ठीक है दोस्त, चलो इस वीराने से निकलकर अपनी अपनी दुनिया में चलें।
Kunwarlal जी, Kunwarlal जी बचाइए, बचाइए सरकार, सरकार दुहाई है, बचाइए सरकार, सरकार, सरकार बचाइए, बचाइए सरकार, सरकार मुझे बचा लीजिए सरकार, वो हमें मार डालेंगे सरकार।
क्या हुआ?
मैं एक पत्रकार हूँ, मंत्री सूरज प्रकाश के बारे में मैंने सब सच लिख दिया है सरकार। अब उसके आदमी मुझे और मेरे सारे परिवार को मार डालना चाहते हैं सरकार। हमें बचा लीजिए सरकार, हमें बचा लीजिए।
सलीम, इन्हें अंदर ले जाकर फर्स्ट एड दो, जल्दी।
देखिए शर्मा जी, घबराने की कोई जरूरत नहीं। आप जितना उनसे डरेंगे वो लोग आपको ज्यादा सताएंगे।
आप लोगों की वजह से हम बच गए, वरना वो लोग अब तक हम सबको मार डालते।
वो हरामखोर हर किसी को अपने पैरों तले कुचल देना चाहता है। इसका एक ही इलाज है कि उसके पैर काट दिए जाएं।
देखिए शर्मा जी, आप मेरी बात सुनिए। जो कुछ भी आपके साथ हुआ है, अगर आप अदालत को बताने को तैयार है तो आपकी तरफ से मैं मुकदमा दायर कर देती हूँ कि आपके साथ अत्याचार हुआ है। कानून आपका साथ देगा, डरने की कोई बात नहीं है।
मैं डरता नहीं हूं। मैं उन पत्रकारों में से हूं जो सच्चाई लिखने से नहीं डरते। मैं अदालत में उसके बारे में सब कुछ बता दूंगा।
Your honour, स्वतंत्र देश की राज्य सरकार में मंत्री होते हुए जिनके कांधों पर कानून और न्याय की जिम्मेदारी है, मंत्री श्री सूरज प्रकाश ने एक पत्रकार पर अत्याचार किए और उसे घायल कर दिया, क्योंकि उस बेचारे ने अपने अखबार में इनके बारे में सच्चाई लिख दी। मंत्री जी के पास ताकत हो सकती है, लाखों की भीड़ इनके पीछे हो सकती है, करोड़ों की दौलत इनकी तिजोरी में हो सकती है, लेकिन इन्हें किसी पर अत्याचार करने का कोई अधिकार नहीं। ये सहन नहीं किया जा सकता। अगर ऐसे अत्याचारियों को दंड नहीं दिया गया तो जनता का प्रजातंत्र से विश्वास उठ जाएगा। मेरी अदालत से विनती है कि अपराध साबित होने पर अपराधी को कठोर से कठोर दंड दिया जाए। That's all, Your Honor.
Any cross examination?
Yes your honour. Mister Brij Sharma, आप बिना किसी खौफ के अदालत को वो सारी घटना सुनाएंगे?
Your honour, मैंने अपने अखबार में मंत्री सूरज प्रकाश के खिलाफ लिखा, इसीलिए उन्होंने अपने आदमियों से मुझ पे हमला करवाया। ये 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 सब झूठ है। Kunwarlal और संध्या देवी ने मुझे ये नाटक करने पर मजबूर किया है। Kunwarlal और संध्या देवी के अवैध संबंध तो बहुत दिनों से हैं और अक्सर Kunwarlal अपना काम निकालने के लिए संध्या देवी को मुख्यमंत्री के बंगले पर भी भेजते हैं। उस प्राइवेट बंगले में संध्या देवी मुख्यमंत्री से Kunwarlal का हर छोटा बड़ा काम अपनी खूबसूरती इस्तेमाल करके करवा लेती हैं। जब मुझे सच्चाई का पता चला तो Kunwarlal ने मेरी जबान बंद करने की कोशिश की और लालच देकर इन मंत्री जी के खिलाफ छापने के लिए कहा। और जब मैंने साफ इनकार किया तो मुझे जान से मार डालने की धमकी दी। मुझे ये झूठा मुकदमा दायर करने पर मजबूर किया।
अपनी जान के डर से मैं उसका कहा करने पर मजबूर हो गया सरकार, लेकिन लेकिन अदालत के सामने सच्चाई मैंने इसलिए बयान कर दी कि मैं कि मैं यहां सुरक्षित हूं। ये संध्या देवी जो पैसों के लिए अपने शरीर का सौदा करती है, वो Kunwarlal जो अपना काम निकालने के लिए इसका शरीर इस्तेमाल करता है। सरकार, इन दोनों ने मिलकर मंत्री जी को इस झूठे केस में फंसाने का ड्रामा मुझसे करवाया है मिलॉर्ड, मुझसे करवाया है। मैंने सच्चाई बयान कर दी है your honour, मगर ये लोग मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। सर, मैं अपनी सुरक्षा की भीख मांगता हूं, मुझे और मेरे खानदान को सुरक्षा प्रदान कीजिए your honour, सुरक्षा प्रदान कीजिए your honour.
न्यायमूर्ति महोदय, हमें कोई अफसोस नहीं है कि हम यहां अदालत में खड़े हुए हैं। आजकल कुछ लोग मंत्रियों को लुटेरों और डाकुओं की उपमा देते हैं। दरअसल हम उन्हें बताने के लिए यहां खड़े हुए हैं कि असल में अपराधी कौन है और अपराध किन पर थोपा जाता है, समाज के दुश्मन कौन है और जिम्मेदार किन्हें ठहराया जाता है। महोदय, हमने तो अपना सारा जीवन जनता को समर्पित कर दिया है। आखिरी सांस तक हम जनता की सेवा करते रहेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। न्याय श्रेष्ठ, हमारी सरकार का ढांचा नहीं बदल सकता। हमारा देश इसी प्रकार बिना संविधान बदले हुए जनतंत्र और प्रजातंत्र की छवि बनाए हुए प्रगति के पथ पर चलता रहेगा। जय देश।
Kunwarlal here.
कहो Kunwarlal, कैसी लगी हमारी व्यूह रचना? अब समझ में आया कि हम कितने चतुर और शक्तिशाली हैं। अदालत तक धोखा खा गए। समाज के सामने तुम और तुम्हारे परम मित्र संध्या के माथे पर कलंक का टीका लग गया। बड़ा समय लगेगा तुम दोनों को इस अपमान से पीछा छुड़ाने में। कंवर, एक और शुभ सूचना ले लो। विधानसभा की अगली बैठक में हमारे विश्वास पात्र साथी एक अविश्वास प्रस्ताव पेश करेंगे और दूसरे दिन इस राज्य का मुखिया बदल जाएगा और उसी पल हम इस राज्य के नए मुख्यमंत्री बनेंगे। तत्पश्चात चौबीस घंटे के अंदर हम तुम्हारा नामो निशान मिटा देंगे Kunwarlal.
बाबूजी, बाबूजी हमें माफ कर दीजिए। मेरे पति को जान से मारने की धमकी देकर आपके खिलाफ गलत बयान दिलवाया है।
मैं जानता हूं, आप चिंता मत कीजिए, बच्चों को लेकर घर जाइए।
आप लोग सभी विधायकों को लेकर रामदीप वाले बंगले पर पहुंचिए और अविश्वास प्रस्ताव पर हस्ताक्षर करा लीजिए। जिसे धन चाहिए धन, और जिसे कुर्सी चाहिए उसे कुर्सी का आश्वासन दे।
चलिए फौरन चलिए राम प्रसाद जी।
सलीम, ये क्या हो रहा है?
सर, सूरज प्रकाश बार बार आपके सब्र को ललकार रहा है। आज उसकी आवाज हमेशा के लिए बंद करके ही आपको अपनी शक्ल दिखाएंगे।
आज सूरज प्रकाश के नाम के साथ स्वर्ग की उपाधि लगा कर रहेंगे सर।
Come on Jagan.
Salim, सुनो जगन।
आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आप विश्राम कीजिए। हमारा विश्वास प्रस्ताव कल विधानसभा की बैठक शुरू होने से पहले ही सफल हो जाएगा। <laughs> इसलिए जब मुख्यमंत्री की इमारत गिरेगी तो हम सोच रहे हैं कि हमारा वहां होना बहुत जरूरी होगा।
लेकिन सर, कंवर के आदमी आपसे बदला लेने के लिए रास्तों पर नजर रखे हुए हैं। आप कार के बजाय हेलीकॉप्टर से जाएं।
हम बाई रोड ही जाएंगे। अगर वो हमें मारना चाहते हैं तो उन्हें कोशिश करने दीजिए। हम सुरक्षा के बहाने उन्हें एनकाउंटर में समाप्त कर सकते हैं। आई जी साहब।
Yes sir.
अब रास्ते में सुरक्षा टुकड़ियां और बढ़ा दीजिए।
Yes sir.
Come out. Come out. Move. Move. Hands up. Uh, stop there. अगर किसी ने आगे बढ़ने की कोशिश की तो मैं इसे गोलियों से भून दूंगा। फेंक दो ये रिवॉल्वर। ठहरो। ओके, गुड बाय मंत्री साहेब।
जगन, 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 क्या हुआ जगन? जगन, हाँ
उन लोगों ने सलीम को मार डाला सर।
क्या हुआ? ओह my God!
आ, आ, हम हम लोगों ने अपना वादा पूरा नहीं किया।
नहीं नहीं जगन, नहीं
हमें हमें माफ कीजिए सर, हमें हमें माफ कीजिए सर।
नहीं जगन, नहीं जगन, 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 नहीं जगन, जगन नहीं, जगन नहीं, जगन नहीं, जगन, जगन नहीं, जगन, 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 बास्टर्ड!
तो
क्या कर रहे हैं आप?
नहीं संध्या, अब वो कमीना जिंदा नहीं रहेगा।
नहीं, मैं आपको कातिल नहीं बनने दूंगी।
मैं उसके शरीर में गोलियों के इतने छेद देखना चाहता हूं जिनसे उसकी मौत से पहले खून की एक एक बूंद बहकर निकल जाए।
भावना में बहकर आप गलत कदम उठा रहे हैं। अगर इस वक्त उसे मार दिया गया तो वो शहीद कहलाएगा, इतिहास में उसका नाम लिखा जाएगा। हमें तो जनता के सामने उसके चेहरे से नकाब हटाकर उसका असली रूप दिखाना चाहिए।
नहीं संध्या, मौत के अलावा कोई कानून, कोई अदालत उसे सजा नहीं दे सकती।
हाँ? नहीं नहीं, सुनिए मेरी बात, मैं कहती हूँ सुनिए।
इतिहास इस बात का गवाह है। छोड़ो मुझे।
भाई शांत रहिए, शांत रहिए, रुक जाइए।
हमने ये बैठक इसलिए बुलाई है कि आमने सामने बैठकर सारी बातें तय हो जाएं। मुख्यमंत्री बनने के बाद आप किसको और क्या देना चाहते हैं? तराई के इलाके से किसी आदमी को मंत्री बनाने की जरूरत नहीं है। वहां के एक आदमी को किसी उपजाऊ विभाग का चेयरमैन बना देंगे। अब रहा मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज की सीटों का सवाल। आपको कितनी सीटें चाहिए, हमारे हिस्से में कितनी आएंगी, लाइसेंस और कोटा पास करने में आपका क्या हिस्सा होगा, ये सारे फैसले हम पहले ही कर लें तो अच्छा है।
भाई जी, <laughs> हम लोग तो लग गए हैं जूतों में दाल बांटने। आप क्यों चिंता करते हैं? हम मुख्यमंत्री कोई अपने भले के लिए थोड़ी बन रहे हैं। हम तो चाहते हैं कि हम आपकी कुछ सेवा कर सकें, आप लोगों के सुखी जीवन का कुछ प्रबंध कर सकें। आप निश्चिंत रहिए, आपके किसी व्यक्ति को कोई असुविधा नहीं होगी। हम आपके शिष्य हैं, आपके बनाए हुए हैं।
हमें अपनी सरकार को चलाने और उसे मजबूत बनाने के लिए एकता से काम लेना पड़ेगा। अगर हम इसी तरह अपने अपने स्वार्थों को लेकर लड़ने लगे तो विधानसभा में बैठने की जगह सड़कों पर बैठकर भीख मांगनी पड़ेगी। अब सारे विधायकों को बुलाइए और उनसे हस्ताक्षर ले लीजिए भाई जी।
चलिए चलिए, सारे विधायकों को बुलाइए। चलिए चलिए चलिए।
आइए भाई जी, आइए आइए।
सूरज प्रकाश, तेरा अंत आ गया। गिन ले अपनी चंद सांसें और कर ले हर सांस पर अपने पापों का प्रायश्चित, ताकि अगले जन्म में तू इस धरती पर बोझ ना बने।
कंवर, तुम तुम हमारे खून से हाथ रंग के एक और एक और खून का इल्जाम तुम अपनी गर्दन पर क्यों लेना चाहते हो? तुम देखो, तुम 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 चाहो तो हमारी पहुंच, हमारे पद, हमारी ताकत का फायदा उठा सकते हो। हमारे कहने से कानून तुम्हारे हर जुर्म को माफ कर देगा।
पहले मेरे कानून का फैसला तो सुन ले सूरज प्रकाश।
रुक जाइए, प्लीज प्लीज रुक जाइए।
संध्या, तुम यहां?
नहीं संध्या, संध्या जब तुम्हें हमारी जरूरत पड़ी तो हम तुम्हारे किसी काम नहीं आए, और आज जब हमारे सर पर मौत मंडला रही है तो तुम हमारी जान बचाने के लिए आई हो। नहीं, हमें मरते वक्त शर्मिंदा मत करो संध्या।
इस जैसे इंसान से जिंदगी की भीख मांगने से बेहतर है कि हम इसके हाथों मौत कबूल कर लें। संध्या, हमें बचाने के लिए कहीं तुमने इसके सामने ये रास्ता नहीं खोल दिया कि हम तुम्हारे बच्चे के बाप हैं।
संध्या का सुहाग सूरज प्रकाश।
रुक जाइए, इस पर ज्यादा गोलियां बर्बाद मत कीजिए। थोड़ी देर के लिए सांसें इसे भीख में दे देते हैं। इसकी मुक्ति के लिए हम इसे कुछ दीक्षा देना चाहते हैं। आप जाइए।
Okay sir.
छी छी छी, देखा कंवर, कैसा भयानक अंत हुआ है तेरा। अब तेरा जाने का समय आ गया है बालक। तेरी आखिरी सांसें हमारे चरणों में निकलेंगी। जानता है तेरे मरने के बाद संध्या का भविष्य क्या होगा? सरकार इसे गुंडों का साथ देने के जुर्म में <laughs> जेल की सलाखों के पीछे डाल देगी और इसका ये बच्चा गलियों का भिखारी बन जाएगा, जैसे कि तू अपने बचपन में था। हम चाहते हैं कि तू नर्क में जाने से पहले इनका अंत सोच सोच कर तड़पे। अब हम राज करेंगे। <laughs> ये कांटा भी निकल गया। <laughs> आज हमारे लिए बड़ा ही खुशी का दिन है। <laughs> कंवर हमारे चरणों में पड़ा हुआ है। <laughs> बुद्धियत विनाश काले विपरीत बुद्धि। <laughs> सूरज तक पहुंचने चला था। अरे वाह।
देख सूरज प्रकाश, राज तेरे नसीब में भी नहीं है, अब तो मेरे कदमों में पड़ा है। राजा राजा Kunwarlal है। संध्या, संध्या, न मेरी पैदाइश प्यार का नतीजा है, न मेरी परवरिश हमदर्दी की गोद में हुई है, लेकिन जी चाहता है कि मौत प्यार की बाहों में सिमट कर हो। संध्या, सन, सन।